Hello friends, welcome to my channel. I am Akanksha Agrahari. आज मैं आपको जीएस दृष्टि के सामान्य भूगोल के नेक्स्ट पार्ट पढ़ाने जा रही हूँ और भी इसके कई पार्ट्स आएंगे। देखिए, इसकी खास बात यह है कि इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है, मीन्स सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से और रे डायग्राम के माध्यम से कवर किया गया है। देखिए, अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस सीरीज को अवश्य देखकर जाएं, निश्चय आपको इससे लाभ होगा। देखिए, अगर आपने पढ़ लिया है तो आप इस सीरीज को रिवीजन के तौर पर आप ज़रूर ले सकते हैं। और लेकिन जो न्यू स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो ये सीरीज वो भी देख सकते हैं, क्योंकि जो मैं पढ़ा रही हूँ बहुत ही बेसिक से पढ़ा रही हूँ और बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करके भी पढ़ा रही हूँ, तो वो लोग भी मेरा वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, देखिए, इसके पहले मैंने सीरीज इकोनॉमिक्स और, और साइंस में बायोलॉजी की सीरीज ख़त्म कर दी है। अगर आपने मेरा लेक्चर नहीं देखा है तो मैं, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, वो आप जाकर देख सकते हैं। ठीक है, देखिए, ये बहुत ही पतली बुकलेट है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप देख रहे हैं कि विश्व का भूगोल और भारत का भूगोल केवल 144 पेज में ही आ गया है। ठीक है, तो आप इस सीरीज को जरूर पढ़िएगा। ठीक है, ओके, आइए स्टार्ट करते हैं एक कोटेशन से।
देखिए, ये कोटेशन है स्वामी विवेकानंद जी के हैं। आइए देखते हैं इनके अनुसार। देखिए, हम स्वयं अपने भाग का निर्माण करते हैं। कहने का मतलब ये है कि हम अपने कर्मों के द्वारा, हम अपने कर्मों के द्वारा अपने भाग को बदल सकते हैं। ये चीज़ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट ये सत्य है कि हम अपने कर्मों से कुछ भी कर सकते हैं। अगर हम कोई चीज़, अब हम अच्छी चीज़ कर रहे हैं तो हमारे साथ भी, यानी कि कहने का मतलब है कि हमारे फ्यूचर में भी सब कुछ अच्छा ही होगा। बट सोचिए, सोचिए अगर आप अभी पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, यानी कि आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल नहीं रहे हैं, आप अपना कर्म नहीं कर रहे हैं, केवल आप ये सोच रहे हैं कि मेरे पास किताबें बस मैं रख लूँ, सब कुछ भाग के ऊपर छोड़ दूँ, सब पूरा सब कुछ अपना भाग के ऊपर छोड़ दूं, तो आ, क्या आप ऑफिसर बन सकेंगे? तो ऐसा कुछ नहीं है। जब तक आप स्वयं वो कर्म नहीं करेंगे, स्वयं आप बनना नहीं चाहेंगे, तब तक आपको कोई भी बना नहीं सकता। हाँ देखिए, भाग्य साथ देता है लेकिन वो आप में मल्टीप्लाई होता है, ठीक है, ऐड नहीं होता। कभी कभी होता है ना, लक नहीं साथ दिया तो लक होता है हमारा, लेकिन हाँ उसके साथ भी हम कर्म करते हैं। तो जो कर्म का जो रोल है हमारा नाइन्टी नाइन परसेंट जो रोल है वो कर्म का है और एक परसेंट जो रोल है वो हमारे लक का है। ठीक है, तो हम कुछ भी कर सकते हैं अपने भाग्य के द्वारा, हम कुछ भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो आप कर्म पे भरोसा करते रहिए और कर्म पे फोकस करिए। ठीक है, ओके फ्रेंड्स, आइए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर से। देखिए, आज का टॉपिक है हमारा दक्षिण एवं मध्य भारत की पर्वत श्रेणियां एवं पहाड़ियां। देखिए, इस टॉपिक से क्वेश्चन बनते हैं, दो से तीन नंबर के क्वेश्चन बन जाते हैं, कभी-कभी चार से पाँच नंबर के भी क्वेश्चन बन जाते हैं। देखिए, जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगा रहे होते हैं तो आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन मिले होंगे। देखिए, इसमें पढ़ना क्या है, हमें पढ़ना है मध्य भारत की पर्वत श्रेणियां एवं पहाड़ियों के बीच में, और हमें पढ़ना है दक्षिण भारत के पर्वत एवं पहाड़ियों के बारे में। ठीक है, देखिए आपको, अ, ऐसे बहुत चैनल्स मिलेंगे जिसमें आपको बताएंगे कि ये सब हम ट्रिक से याद करें। ठीक है, ये जो पहाड़ियाँ हैं हम ट्रिक से याद कर लें, लेकिन देखिए कुछ टाइम आप तो याद कर लेंगे लेकिन वो लंबे समय तक आपके माइंड में बना नहीं रहेगा। ठीक है, ज्योग्राफी ऐसा सब्जेक्ट है जिसे आप मैप के थ्रू पढ़ें, ठीक है, जिससे ये हमेशा के लिए आपके माइंड में बन जाएगा। फिर आप, अ, देखिए ये पढ़ेंगे तो इसी से आपको क्या पता चल जाएगा, रिवर, कि हमारी रिवर किस पहाड़ी से मिलती है, किस पहाड़ी से निकलती है, कहने का मतलब है जो रिवर्स है हमारी किस पहाड़ी से निकलती है। ठीक है, तो ये सब हमें इससे पता चल जाएगा। ठीक है, तो आप क्या करिए, पहले अपने साथ अपने इंडिया के पूरे मैप को अच्छे से आप एक बार देख लीजिएगा। देखिए कुछ लोगों को तो पता होगा कि कौन सा स्टेट कहाँ पे है, ठीक है, महाराष्ट्र कहाँ पे है, ठीक है, नागालैंड कहाँ पे है, मिजोरम कहाँ है, त्रिपुरा कहाँ है, लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जिन्हें नहीं पता होगा या जिन्हें कंफ्यूजन होगा, तो कोई नहीं, आप एक बार क्या करेंगे, मैप को अच्छे से देख लेंगे कि कहाँ पे कौन सा स्टेट है और कहाँ पे कौन सा यूनियन टेरिटरी है, ठीक है, ओके। देखिए मैं आपको बता रही हूँ, देखिए जो भारत का बृहद क्षेत्रफल में अब प्रायद्वीपीय पठार है, क्या है, एक बड़े एरिया में, इतना बड़े एरिया में प्रायद्वीपीय पठार है, ठीक है। देखिए जो इसकी आकृति है ये मेज की, किसकी आकृति है, मेज की आकृति वाला ये स्थल है, मेज की आकृति वाली स्थल है। और जो इसका निर्माण है क्या है, पुराने क्रिस्टली आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों से ये बना है। जो ये पठार है हमारे, जो ये हमारा दक्षिण भाग जो पठार है इसलिए ये हमारे किससे बने हुए हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रायद्वीपीय पठार बोलते हैं, ठीक है। तो ये मेज की आकृति वाला ये स्थल है जो पुराने क्रिस्टली आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों से ये बना हुआ है, ठीक है। देखिए पहले हम इसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए जो प्रायद्वीपीय पठार है, जो इसका जो निर्माण है हमारा कहाँ से हुआ है, गोंडवाना भूमि के टूटने से। मैंने आपको बताया था पहले कि जब हम पढ़ रहे थे, जब हम पढ़ रहे थे कि जो इंडिया का है, जो भारत का है, ये कहाँ से हमारा बना है, ये ये एक बना हमारा पेंजिया था, पेंजिया का डिवीजन हुआ जिसमें हमारा बना है लॉरेंसिया और गोंडवाना लैंड बना। तो ये गोंडवाना लैंड का ही भाग है जो ये बह कर ये अफ्रीका से टूट कर ये उत्तर की ओर आया है, ठीक है। मैंने आपको बताया है कि क्या हुआ, अफ्रीका से टूट कर ये उत्तर की ओर बह गया, ये बहकर आया है, ठीक है। तो ये वही वही है, इसी क्या बोलते हैं, प्रायद्वीपीय पठार, ठीक है। ये इसका जो निर्माण है किससे हुआ है, इसका निर्माण, इसका निर्माण हुआ है गोंडवाना भूमि के टूटने व अपवाह के कारण होता है, ठीक है। और देखते हैं, देखिए इसके हमारे जो प्रायद्वीपीय पठार है, इसके हमारे एक है पश्चिमी घाट, क्या है, एक पश्चिमी घाट है, एक हमारा है पूर्वी घाट है। ये आप देख रहे हैं पश्चिमी घाट है और ये हम देख रहे हैं ये पूर्वी घाट है, ठीक है। क्या है, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट है, ठीक है। देखिए हम देखेंगे कि पश्चिमी घाट का विस्तार कहाँ से कहाँ तक का है, ठीक है। देखिए जो पश्चिमी घाट का जो विस्तार है ये हमारा गुजरात से, कहाँ से, गुजरात से लेकर के तमिलनाडु तक क्या है इसका विस्तार है, ठीक है, तमिलनाडु तक इसका विस्तार है। यानी कह सकते हैं कि इसकी टोटल लंबाई लगभग है 1500 मीटर इसकी लंबाई है। कहने का मतलब है कि नॉर्थ में ये गुजरात से स्टार्ट होकर के, नॉर्थ में ये गुजरात से स्टार्ट करके साउथ में ये कन्याकुमारी तक है, ठीक है। देखिए आपको कुछ भी याद नहीं करना, आप सिर्फ जैसे बता रही हूँ मैप के थ्रू आप देखते जाइए, ठीक है। और आप देख रहे हैं, देखिए इसमें कौन कौन सी पहाड़ियाँ हैं। देखिए गिर की पहाड़ियाँ, गिर की पहाड़ियाँ कहाँ हैं, गुजरात में है। कहाँ पे है गिर की पहाड़ियाँ, गुजरात में है। यहाँ पे भी आप देख रहे हैं अजंता पहाड़ी, सतमाला पहाड़ी, बालाघाट पहाड़ी और हरिश्चंद्र श्रृंखला, बालाघाट श्रृंखला और हरिश्चंद्र श्रृंखला, ये सब हमारे कहाँ पे है, महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है ये सब, महाराष्ट्र में। देखिए आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि हरिश्चंद्र श्रृंखला किस राज्य में है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, महाराष्ट्र में है। अजंता की पहाड़ी कहाँ पे है, तो आप क्या बताएंगे, महाराष्ट्र में है, ठीक है। अब देखिए ये डोडा बेटा क्या है, देखिए डोडा बेटा ये जो है ये हमारा कहाँ है, देखिए आप यहाँ पे अगर आपको पता होगा मैप है, मैप के थ्रू तो आप देख रहे हैं इसकी जो स्थिति है कहाँ है, डोडा बेटा की जो स्थिति ये आप देख रहे हैं डोडा बेटे की स्थिति कहाँ है, तो ये है तमिलनाडु में, ठीक है। देखिए डोडा बेटा की विशेषता क्या है, ये नीलगिरी पहाड़ी की, नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है। सबसे ऊंची चोटी क्या है नीलगिरी पहाड़ी की, तो वो कौन है, डोडा बेटा। और अगर पूछ लिया जाए कि हमारे दक्षिण भारत में सेकेंड सेकंड सबसे ऊंची चोटी तो कौन सी है? दोडा बेटा। और फर्स्ट कौन सी है? अन्नामलाई, ठीक है। जो अन्नामलाई है ये अन्नामलाई पहाड़ी है, इसी से हमारी क्या निकलती है? अनाईमुदी। क्या निकलती है? अनाईमुदी निकलती है, ठीक है। अनाईमुदी चोटी निकलती है। तो अगर ये पूछ लिया जाए कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो क्या बताएंगे? अनाईमुदी बताएंगे। क्या है? अनाईमुदी। अनाईमुदी कहाँ से निकलती है? अन्नामलाई पहाड़ी से ही निकलती है, ठीक है। तो अन्नामलाई पहाड़ी से क्या निकलती है? अनाईमुदी। तो जो अनाईमुदी है वो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। कौन है वो? अनाईमुदी। सेकंड नंबर पर कौन है? डोडा बेटा। लेकिन हाँ, नीलगिरी की, नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो डोडा बेटा। और देखिए जो नीलगिरी पहाड़ी में ही जो प्रसिद्ध आप ऊटी, ऊटी का नाम बहुत सुना होगा, ठीक है, ऊटी या ऊटक मंडल, ये हमारा जो पर्यटन स्थल है यही है, नीलगिरी पहाड़ी में ही है, ठीक है। देखिए इसको नीलगिरी पहाड़ी क्यों बोलते हैं? तब क्या होता है हमारा पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट जहां पर दोनों मिलते हैं, यहाँ पर एक गांठ का, गांठ जैसे यहाँ पर निर्माण हो जाता है, ठीक है, यानी कि पर्वतीय गांठ का निर्माण हो जाता है, जिसे इस पर्वतीय गांठ को क्या कहते हैं? नीलगिरी पर्वत कहते हैं या पहाड़ी कहते हैं, ठीक है। देखिए पर्वतीय गांठ किसे कहते हैं? जहां पर हमारे कई पर्वत एक साथ मिलते हैं उसको हम बोलते हैं पर्वतीय गांठ बोलते हैं, ठीक है। तो नीलगिरी पहाड़ी, ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, कि ये पूछा गया आपसे कि जब पश्चिमी घाट पर्वत और पूर्वी घाट पर्वत मिलते हैं एक जगह पर, उस पर्वत को क्या बोलते हैं, उस पर्वतीय गांठ को क्या बोलते हैं? तो क्या बोलेंगे? नीलगिरी पहाड़ी बोलेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए जो नीलगिरी पर्वत का जो विस्तार है कई बार पूछा गया है, जो इनका विस्तार है नीलगिरी पर्वत का, ये किन किन राज्यों में है? तो आप याद रखिए तमिलनाडु, यहाँ पे देख रहे हैं तमिलनाडु, केरला और कर्नाटक, यानी कि कर्नाटक, केरला और तमिलनाडु में ये विस्तार है इसका, ठीक है, इसका विस्तार है, ठीक है, याद रखिएगा। ओके, अब आप देखते हैं यहाँ पे जवादी पहाड़ियाँ और सेवाराय पहाड़ियाँ, इस साइड क्या है? तमिलनाडु। तो ये कहाँ पे हमारे? तमिलनाडु में है। जवादी पहाड़ियाँ और सेवाराय पहाड़ियाँ हमारी कहाँ है? तमिलनाडु। आप ये देख रहे हैं कार्डमम पहाड़ी, क्या देख रहे हैं? कार्डमम पहाड़ी। तो जो कार्डमम पहाड़ी है ये प्रायद्वीपीय भारत, ये क्या है हमारा? प्रायद्वीपीय भारत है। ये ये प्रायद्वीपीय भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है, यानी कहने का मतलब है सबसे दक्षिण की ओर ये जो है इसको क्या बोलते हैं? दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है ये। तो ये कौन सी हो जाएगी? अगर आपको आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा कि प्रायद्वीपीय भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी कौन सी है तो आप क्या बताएंगे? कार्डमम पहाड़ी। और अगर ये पूछ लिया जाएगा कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी, ये प्रायद्वीपीय भारत, या अगर पूछ लिया जाए दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी तो कौन सी है? है अनाई मुदी है। क्या है? अनाई मुदी है, ठीक है, याद रखिएगा। सेकंड कौन सी है? डोडा बेटा है, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए जो नल्ला मलाई है ये हमारे कहाँ पाए जाते हैं? नल्ला मलाई है ये पाए जाते हैं आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में। क्या पाए जाते हैं? दो स्टेट में, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में पाए जाते हैं, ठीक है। ये हमारा दंडकारण्य क्षेत्र है, छत्तीसगढ़ और भी कई राज्यों में पाए जाते हैं, ठीक है। ये हमारी गढ़जात और मलाईगिरी पहाड़ी है, ये सब हमारे कहाँ पाए जाते हैं? उड़ीसा में पाए जाते हैं। अब देखिए ये मिजो है, मिजो हिल्स आपको नाम से ही पता चल पा रहा होगा कि मिजोरम है। क्या पाए, क्या है कि ये मिजोरम है। नागा हिल्स मतलब नागालैंड में है। ये कई बार पूछा गया। गारो खासी जयंतिया, गारो खासी जयंतिया कहाँ पाई जाती है बताइए? गारो खासी जयंतिया ये मेघालय में पाए जाते हैं, ठीक है। गारो खासी जयंतिया मेघालय। देखिए जो गारो खासी जयंतिया हैं ये हमारे आपको दिखने में तो लग रहा होगा ये हिमालय का भाग है, लेकिन नहीं, क्या है ये हिमालय का में तो है, लेकिन ये है जो हमारा इसी का प्रायद्वीपीय भारत का ही हमारा, प्रायद्वीपीय भारत का हमारा ये विस्तार है। ये क्या है हमारा प्रायद्वीपीय भारत का ही ये हमारा विस्तार है आप, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो मेघालय का पठार है, तो क्या बोलेंगे यहाँ पे, मेघालय का जो पठार है ये किसका विस्तार है, तो क्या बोलेंगे, ये प्रायद्वीपीय भारत का ही हमारा क्या है, ये पूर्वी विस्तार है। यहाँ पे राजमहल पहाड़ी है, उसी का हमारा पूर्वी विस्तार है, ठीक है, याद रखिएगा आप। अब आइए नेक्स्ट क्या देखते हैं। देखिए यहाँ पे आप मोटा मोटा देखिए क्या है, यहाँ पे ये अरावली श्रृंखला है, ठीक है। अभी मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि अरावली श्रृंखला के बारे में। यहाँ पे हमारे विंध्य पर्वत हैं, ठीक है, यहाँ कैमूर पहाड़ी है, हजारीबाग पठार है, ठीक है। पठार के बारे में मैं अभी थोड़ी देर बाद डिस्कस करूंगी, ठीक है। अब आपने ये सब स्थिति इसकी देख ही ली होगी, ठीक है। अब आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। देखो एक एक चीज़, ये देखो इसका दक्षिणी पर्वतीय प्रमुख क्षेत्र कौन कौन से हैं। देखिए केरल एवं तमिलनाडु की सीमा पर स्थित पहाड़ियाँ कौन सी है, केरल एवं तमिलनाडु की सीमा पर स्थित पहाड़ियाँ कौन सी, अभी हमने देखा था नीलगिरी, अन्नामलाई और कार्डमम। क्या है, अन्नामलाई और कार्डमम। देखिए अन्नामलाई की ही चोटी कौन सी है, अनाई मुदी। कौन सी है, अनाई मुदी ही उसकी इसकी चोटी है, ठीक है, जो कि सबसे ऊंची चोटी है दक्षिण भारत की, ठीक है। तो अभी हमने देखा है कि केरल और तमिलनाडु के बारे में क्या क्या है, आपने देखा है, क्या क्या देखा अभी आपने कि ये नीलगिरी है, नीलगिरी को जो कि विस्तार तीन में है, लेकिन क्या पूछा सिर्फ अभी केरल और तमिलनाडु में, तो क्या बताएंगे, नीलगिरी, अन्नामलाई और कार्डमम की पहाड़ियाँ, ठीक है, ओके। देखिए आपको अब आप, आपने मैप के थ्रू देख लिया होगा, तो अब आपको चीज़ों को माइंड में बनाए रखने के लिए ये एकदम आसानी होती होगी, ठीक है। देखिए अब देखिए तमिलनाडु में स्थित पहाड़ियाँ कौन सी, अभी हमने देखा था क्या है, जवादी एवं सेवाराय। एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। पालनी भी है, क्या इंक्लूड करिए पालनी। देखिए आपको टिक तो मिल जाएंगे, टिक तो कुछ ही समय के लिए रहेंगे, लेकिन आपको आप सोचिए ना कि आपको लगता नहीं है कि अपने आप भारत के बारे में जाने अच्छे से, ठीक है। ज्योग्राफी ऐसी है कि आप मैप के थ्रू जानिए तो आपको चीज़ों को रटना नहीं पड़ेगा, चाहे आप कितने सालों बाद फिर से उसे देखें, ठीक है, ओके। तो क्या है, तमिलनाडु में स्थित पहाड़ियाँ कौन सी है, पालनी, जवादी और सेवाराय। नीलगिरी पहाड़ी की सर्वोच्च चोटी हमने भी देखा है, दोडा बेटा, दोडा बेटा। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल ऊटक, उडक मंडलम, क्या बोलते हैं, ऊटी, उडक मंडल शायद मैंने बोल दिया, तो क्या है ये उडक मंडलम, क्या है उडक मंडलम ऊटी, नीलगिरी पहाड़ियाँ, ठीक है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, तो क्या है ये अनाई मुदी है, अनाई मुदी। प्रायद्वीपीय भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है, कौन सी है वो, कार्डमम की की पहाड़ी, ठीक है। अन्नामलाई और कार्डमम के बीच, अन्नामलाई और कार्डमम के बीच स्थित दर्रा है, उसको बोलते हैं सेन सेनकोट्टा दर्रा। देखिए यहाँ पे जो दर्रा है हमारा अन्नामलाई और देखिए दर्रा है, दर्रा का मतलब ये होता है कि हम एक एक जगह से दूसरे जगह पे हम जा सकें, एक जगह से दूसरे जगह पे हम जा सकें, उसको हम क्या बोलते हैं, पासेस या दर्रा बोलते हैं, ठीक है। अन्नामलाई पहाड़ी और कार्डमम के बीच जो जो दर्रा है उसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं उस दर्रे को, सेनकोटा दर्रा बोलते हैं, ठीक है। इसे तमिलनाडु जाते हैं, ओके। अब आइए देखिए कुछ प्रमुख दक्षिण भारतीय पहाड़ियां हैं और उनकी अवस्थिति क्या है। देखिए अब आपको बिल्कुल आसान रहेगी, देखिएगा। देखिए मैंने अभी बताया अन्नामलाई कहाँ है, केरल और तमिलनाडु में। कहाँ अन्नामलाई, अभी हमने आपको दिखाया पोजीशन क्या है इसकी, केरल और तमिलनाडु में। नीलगिरी कहाँ है, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु। कहाँ है नीलगिरी, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु। कार्डमम कहाँ है, अभी देखा हमने, केरल और तमिलनाडु में। शिवराय कहाँ है, तमिलनाडु में। जवादी कहाँ है, तमिलनाडु में। देखिए पालकोंडा, पालकोंडा ये हमारा कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। देखिए पालकोंडा, वेलीकोंडा ये दोनों हमारे कहाँ हैं? देखिए कुंडा, कुंडा, कुंडा से आप कुछ ऐसे बना के मतलब कुछ माइंड में ऐसे थोड़े टाइम रख लीजिए, कुंडा है आंध्र प्रदेश, या, या पोजीशन याद कर लीजिए, ठीक है। नल्लामलाई, नल्लामलाई क्या है? आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी हमने बताया है। दो तीन बार आप इसको पहाड़ियों के, आप बार बार इसको देखेंगे आपको तो आपके माइंड में बन जाएगा, ठीक है, ओके। अब आइए हम देखते हैं पश्चिमी घाट। मैंने बताया इसके दो घाट है, पूर्वी घाट एक पश्चिमी घाट। इसका जो अन्य नाम क्या बोलते हैं इसको? सह्याद्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सह्याद्री। इसकी जो औसत ऊंचाई है लगभग 1200 मीटर है, मैंने बताया है। ये, ये थोड़ा कम ऊंचाई होता है, जैसे आप देख रहे हैं हिमालय है वो ज़्यादा ऊंचाई है, लेकिन जो प्रायद्वीपीय भारत के में जो पश्चिमी घाट है ये इसकी ऊंचाई बहुत कम है। इसमें केरल में इसको, इसको क्या बोला जाता है? सहा पर्वतम। केरल में पश्चिमी घाट को क्या बोलते हैं? सहा पर्वतम। सबसे ऊंची चोटी अभी पता है आपको, अनाईमुदी चोटी, ठीक है, अनाईमुदी चोटी दो हज़ार छः, दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर, आप इसको ऐसे याद रखिएगा। इसका जो विस्तार है क्या बताया था? गुजरात से लेकर तमिलनाडु तक। कहाँ तक है? गुजरात से लेकर तमिलनाडु तक। जो इसकी लंबाई है लगभग 1500 मीटर इसकी लंबाई है, ठीक है। अब और हम देखते हैं इसके में इसका जो विस्तार है फिर देखिए उत्तर में गुजरात ने बताया था और दक्षिण में कन्याकुमारी तक है। और इसका निर्माण के बारे में भी हमने डिस्कस किया था। इसका जो निर्माण है गोंडवाना लैंड के टूटने से इसका निर्माण हुआ है। इसमें देखिए प्रमुख नदियों का उद्गम भी है, गोदावरी, भीमा, कृष्णा, कृष्णा आदि, ठीक है। इसी से यानी कि पश्चिमी घाट से ही निकलती है। जब मैं आपको नदियाँ पढ़ाऊंगी तब मैं आपको उसमें डिटेल से बताऊंगी, ठीक है, कि कहाँ से इसकी ओरिजिन होती है, ठीक है। देखिए इसमें जो प्रमुख दर्रे हैं हमारी, हमारे पास से, एक हमारा थालघाट दर्रा है और भोरघाट दर्रा है और पारघाट दर्रा है। देखिए जो मैं दक्षिण भारत में कुछ ही दर्रे हैं, लेकिन जब हम नॉर्थ की तरफ आएंगे तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा दर्रे मिलेंगे, जो कि आपको दोनों ही इंपॉर्टेंट, दोनों ही पढ़ने हैं, ठीक है। आप इसको जरूर याद कर लेंगे, ठीक है। देखिए जो थालघाट दर्रा है, आप याद करिए क्या है थालघाट दर्रा, पूछ लेता है कहाँ से कहाँ तक का है इसका। मुंबई से नासिक को जोड़ता है, क्या है, मुंबई से नासिक को जोड़ने वाला जो दर्रा है उसको बोलते हैं थालघाट दर्रा, ठीक है। मुंबई से नासिक को जोड़ने वाला घटना दर्रा को क्या बोलते हैं? थालघाट दर्रा। और मुंबई को पुणे से जोड़ने वाले को बोलते हैं भोरघाट दर्रा। वही हम पालघाट की बात करें, नीलगिरी और अन्नामलाई के मध्य, नीलगिरी और अन्नामलाई के मध्य जो दर्रे हैं उसको बोलते हैं पालघाट दर्रे। देखिए जो नील, नीलगिरी यहाँ पे, यहाँ पे तो एक दर्रा था, ये कौन सा दर्रा था? सेनकोटा दर्रा। और यहाँ पे जो दर्रा है पालघाट दर्रा है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप आएंगे महाराष्ट्र में आएंगे, यहाँ पे हमारे दो दर्रे हैं, एक हमारा मुंबई को हमारे कहाँ से जोड़ता है, एक मुंबई को पुणे से जोड़ता है और एक हमारा जोड़ता है मुंबई को नासिक से जोड़ता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब आइए हम देखते हैं, देखिए मैं आपको स्थिति बता दी हूँ तो आपको लंबे समय तक माइंड में आपके बना रहेगा, ठीक है, ओके। देखिए इसका जो प्रमुख चोटियां हैं, अभी हमने देखा था अनाईमुदी है, महाबलेश्वर है, देखिए महाबलेश्वर चोटी है, कालसुबाई है, दोडा बेटा है। देखिए क्या है, आप अगर भी नए हैं तो अभी ये टर्म थोड़ा थोड़ा आप देखते जाइए, लेकिन जैसे जैसे मैं आपको लेक्चर लेते जाऊंगी आपको ये सब याद हो जाएंगे, ठीक है। तो आप परेशान मत होइए कि मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, ओके। अब देखिए पूर्वी घाट, जो पूर्वी घाट है इसका देखते हैं हम। देखिए पूर्वी घाट का जो विस्तार है, आप देख-, आपको बता दे रहे हैं, जो इसका विस्तार है पूर्वी घाट का, तो आप देख रहे हैं उड़ीसा से लेकर तमिलनाडु तक, कहाँ से कहाँ तक है, उड़ीसा से लेकर के तमिलनाडु तक इसका विस्तार है, ठीक है। इसकी जो विशेषता है, इसके देखिए तीव्र ढाल है, इसकी जो देखिए जितनी भी यहाँ पे नदियाँ होती हैं, यानी कि वेस्टर्न घाट पे जो नदियाँ होती हैं, यानी पश्चिमी घाट पे जो नदियाँ होती हैं, इनका जो, जो ढलान है हमारा ईस्ट की तरफ है, जो भी हम अभी गोदावरी पढ़ रहे हैं, गोदावरी, कावेरी, ये सब जो नदियों का जो ढलान है हमारा ईस्ट की तरफ है, तो यहाँ पे नदियों ने बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कट-छट कर दिया है। यहाँ पे आपको एकदम ऐसा लाइन नहीं दिखेगी, यहाँ पे आपको तो ऐसे दिख गया, यहाँ पे आपको कटे छटे चीज दिखेंगी, तभी इनको हम लोकल नेम बोलते हैं, जवादी पहाड़िया, शिवराय पहाड़िया, नल्ला नल्ला मलाई पहाड़िया, तभी इन सबको इनको नाम दे दिया गया है, ठीक है। तो जो इसका जो विस्तार है आप समझ गए कहाँ तक। कहने का मतलब ये है जो पूर्वी घाट पर पर्वत है ये पश्चिमी घाट पर्वत की तरह, पश्चिमी घाट पर्वत की तरह निरंतर ना होकर यहाँ पे जगह जगह पर कटा छाटा है, ठीक है, कटा छाटा है मीन्स कहने का मतलब है यहाँ पे चौड़े चौड़े गैप है, चौड़े चौड़े क्या है, गैप है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, कि पूछ लिया गया आपको कथन और कारक में, ठीक है, यानी आप याद रखिएगा जो हमारी पश्चिमी घाट पर्वत है ये निरंतर नहीं है, जगह जगह पर गैप है, यानी जगह जगह पर कटा छाटा है, ठीक है। क्यों कटा छाटा है? क्योंकि यहाँ पे जो बहने वाली नदियाँ होती हैं, जो यहाँ से ओरिजिन निकलने वाली नदियाँ होती हैं पश्चिमी घाट से, जो उनके जो बहाव का जो है इधर बहती है ईस्ट की तरफ बहती है, यानी कि बे ऑफ बंगाल में अपना जल गिराती है, ठीक है। तो इसी वजह से ऐसे यहाँ पे गैप हो गए हैं चौड़े चौड़े, और इनको स्थानीय नाम बोला जाता है। जैसे बोल दिया अभी आंध्र प्रदेश में क्या बोला था, नल्ला मलाई, नल्ला मलाई आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में, और क्या बताया था आंध्र प्रदेश में, वेलिकुंडा पालकुंडा, वेलिकुंडा पालकुंडा, जवादी और पहाड़ी, ये सब इनका स्थानीय नाम हो गया, ठीक है। अब समझ गए। तो इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? इसका विस्तार उड़ीसा से लेकर तमिलनाडु तक है, ठीक है, ओके। देखते हैं, देखिए इसका जो विस्तार है उड़ीसा से तमिलनाडु तक है। इसकी प्रमुख पहाड़ियां हैं, प्रमुख पहाड़ियां, इसकी विशेषता क्या है, कटीले शिखर, कटीले शिखर, तीव्र ढाल, मैंने कहा कि ढाल होगा तभी तो पानी आएगा, यानी कि यहाँ पे ढाल है। इसकी प्रमुख चोटियां कौन सी है, मलयगिरी, महेंद्रगिरी, सिकराम गट्टा आदि। क्या क्या है, मलयगिरी, महेंद्रगिरी, सिकराम गट्टा आदि, ठीक है, ओके। देखिए अभी अभी हमने दिखाया था आपको कि मलयगिरी कहाँ है, उड़ीसा में है, मलयगिरी गड्ढा पहाड़ियाँ इधर उड़ीसा में है, ठीक है, ओके। इसकी ये चोटियाँ, इसकी जो औसत ऊंचाई है ये भी पूछा गया एग्जाम में, पश्चिमी घाट की अपेक्षा कम है, कम ऊंचाई है। मध्य भाग में दो समांतर पहाड़ियां हैं, जिसे बोलते हैं पूर्वी पहाड़ी वेलुकुंडा श्रेणी, पश्चिमी पहाड़ी पालकोंडा श्रेणी, ठीक है। ये मध्य भाग में दो समानांतर पहाड़ियां हैं, जिसको बोलते हैं पूर्वी पहाड़ी वेलिकुंडा और पालकोंडा। ये दोनों आंध्र प्रदेश में है, याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। और ये भी याद रखिएगा कि औसत, औसत ऊंचाई है कम है, किससे ऊंचाई कम है, पश्चिमी घाट की अपेक्षा ये कम है, पूछा गया एग्जाम में। अब आइए, हमने देखा नल्ला मलाई पहाड़ी है, हमें अभी देखा था कि नल्ला मलाई पहाड़ी कहाँ है, एक बार और दिखा दूँ। नल्ला मलाई पहाड़ी ये है आपको, ये देखिए नल्ला मलाई पहाड़ी तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में इसका विस्तार है, ठीक है। जो नल्ला मलाई पहाड़ी है इसकी जो अवस्थिति है कृष्णा और पेन्नार नदियों के मध्य आंध्र प्रदेश है, ठीक है, आंध्र प्रदेश और आप तेलंगाना भी ऐड करिए, ठीक है। तो जो इसकी अवस्थिति है कहाँ है, जो कौन सी नदियाँ हैं, यहाँ पे जब मैं नदियाँ बताऊंगी तब आपको एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है, किसकी स्थिति क्या है, ठीक है, कृष्णा एवं पेन्नार नदियों के मध्य। तो अभी आप ध्यान लीजिए, यहाँ पे जो बहती है हमारी नदी, ये क्या जो बहती है, कृष्णा बहती है और पेन्नार नदी नदी बहती है, ये दोनों के मध्य में नल्ला मलाई पहाड़ी है, ठीक है, ओके। अब आइए देखते हैं क्या है, पूर्वी घाट की पहाड़ी में, में पूर्वी घाट की पहाड़ी में पूर्वी तटीय मैदान के समांतर महानदी से नीलगिरी की पहाड़ियों के मध्य विस्तृत है, ठीक है। अभी हमने बताया आपको पूर्वी घाटी की पहाड़ी में पूर्वी तटीय मैदान के जो समानांतर महानदी से नीलगिरी पहाड़ियों के मध्य विस्तृत है, यानी कि जो आप इसका देख रहे हैं इसका जो विस्तार है ऐसे है, देख रहे हैं ना, समानांतर है ये ऐसे, ठीक है, नीलगिरी पहाड़ियों से यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। देखिए डायग्राम के से अगर देख लेंगे एक अच्छे से तो वही चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, जो चीज़ मैंने अभी बताया है वही चीज़ जो उसमें लिखा हुआ है, बस इसी का एक्सप्लेन ही लिखा गया है, ठीक है, ओके। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं हम क्या है, नीलगिरी पहाड़ी। देखिए मैंने अभी बताया नीलगिरी पहाड़ी कई बार पूछा गया है। पूर्वी एवं पश्चिमी घाट के मिलन स्थल को क्या बोलते हैं, नीलगिरी पहाड़ी है। इसकी सर्वोच्च चोटी कौन है, डोडा बेटा, दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर है, ठीक है, दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर ये अनाईमुदी चोटी है और दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर है ये इस ये डोडा बेटा की चोटी, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं भारत की प्रमुख चोटियाँ। क्या देखते हैं हम? भारत की प्रमुख चोटियाँ। देखिए चोटियों से भी क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है, बन जाते हैं। आप ये देखिए, देखिए पहले माउंट एवरेस्ट विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर है, आपको पता है, लेकिन एक वर्ष, एक वर्ष 2020 में नेपाल एवं चीन ने माउंट एवरेस्ट की आधिकारिक ऊंचाई कितने की गई है? 8848 मीटर लगभग घोषित कर दी गई है, ठीक है। तो लेकिन अभी आप क्या मानेंगे, माउंट एवरेस्ट विश्व की सर्वोच्च पर्वत शिखर है। देखिए इसको भी मैं आपको डायग्राम से आपको बता दे रही हूँ कहाँ से इसकी अवस्थिति है, ठीक है, इसकी कहाँ पे स्थिति है, ठीक है। देख रहे हैं आप, हम स्टार्ट करते हैं, हम कहाँ से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से। देखिए जो हमारी ग्रेशर ब्रूम है, ग्रेशर ब्रूम कहाँ पे है, यहाँ पे हमारा कौन सा एरिया है अब हो गया बताइए। यहाँ पे हमारा ग्रेशर ब्रूम कहाँ पे है, ये ग्रेशर ब्रूम और सल्तारो कांगड़ी, ये दोनों हमारे लद्दाख एरिया में। कहाँ पे अब यहाँ पे लद्दाख है, यहाँ पे हमारा क्या है, ये हमारा लद्दाख एरिया है, यहाँ पे हमारा है जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। बोर्ड पीक एंड नंगा पर्वत, ये सब कहाँ है हमारे, हमारे कहाँ है, ये कहाँ है हमारे बोर्ड पीक। देखिए Broad Peak, Godwin Austen, Broad Peak आप देख रहे हैं, बोर्ड पीक, गाडविन ऑस्टिन और ग्रेशर ब्रूम, सालतारो कांगड़ी, ये सब हमारे कहाँ है, लद्दाख एरिया में है। कहाँ पे है, लद्दाख एरिया में। बोर्ड पीक भी लद्दाख एरिया में है, लेकिन जो नंगा पर्वत है ये हमारे जम्मू एंड कश्मीर में है, याद रखिएगा। देखिए इसमें आप याद रखिएगा गाडविन ऑस्टिन, गाडविन ऑस्टिन, ठीक है, और सालतारो कांगड़ी के बारे में, ठीक है। अब हम बात करें बद्रीनाथ, किसकी, बद्रीनाथ और नंदा देवी की। आपको दिख रहा है बद्रीनाथ एवं नंदा देवी की, ये दोनों उत्तराखंड में है, ठीक है। कंचनजंगा कहाँ पे है, ये सिक्किम में है। कंचनजंगा कहाँ पे है, सिक्किम में। नोकरेक, नोकरेक, नोकरेक कहाँ है, असम में, गारो पहाड़ी पे है। कहाँ, कौन सी पहाड़ी पे है, गारो पहाड़ी पे। पूछा जाता है नोकरेक किस पहाड़ी में, गारो पहाड़ी में। सारामती, सारामती कहाँ हमारा बताइए, यहाँ पे कौन सा स्टेट है, सारामती कहाँ पे है, नागालैंड में। कहाँ पे है, नागालैंड में, ठीक है। ब्लू पीक क्या है, ब्लू पीक, जो ब्लू पीक है यहाँ पे क्या है, मिजोरम में। कई बार पूछा गया ब्लू पीक कहाँ है, मिजोरम में, ठीक है। ब्लू पीक, ठीक है, मिजोरम में है, ठीक है। कहाँ पे है, मिजोरम में। अब आइए यहाँ तक हमारा हो गया, ठीक है। अब आइए गुरु शिखर, गुरु शिखर बहुत इंपॉर्टेंट है जब मैं आपको अरावली पढ़ाऊंगी, क्योंकि ये अरावली की सर्वोच्च चोटी है, ठीक है। गुरु शिखर, ठीक है, गुरु शिखर क्या है, ये ये कहाँ पे, राजस्थान में है, ठीक है। गोरखनाथ ये कहाँ हमारा दिख रहा है, गुजरात में है। कालसूबाई, महाबलेश्वर, ब्रह्मगिरी, देखिए महाबलेश्वर से ही हमारी, महाबलेश्वर से ही हमारी कौन सी नदी निकलती है, कृष्णा नदी। कौन सी नदी निकलती है, कृष्णा नदी ही निकलती है, याद रखना आप। महाबलेश्वर से कौन सी नदी निकलती है, कृष्णा नदी। और ब्रह्मगिरी पर से कौन सी नदी निकलती है, ब्रह्मगिरी से कावेरी नदी निकलती है। देखिए जब मैं नदियों का चैप्टर पढ़ाऊंगी तब मैं आपको विस्तार से उसमें एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है, ओके। देखिए धूपगढ़ चोटी कहाँ है, ये मध्य प्रदेश में, ठीक है। मलयगिरी और महेंद्रगिरी कहाँ है, ये हमारा अभी हमने बताया था उड़ीसा में है, ठीक है। अब आइए देखते हैं हम लोग, देखिए कालसूबाई, कालसूबाई कहाँ है हमारा और महाबलेश्वर कहाँ है, कालसूबाई महाबलेश्वर दोनों भी कहाँ है, महाराष्ट्र में है, ठीक है। पूछा जाता है, आप ध्यान लीजिएगा। ब्रह्मगिरी और कुद्रेमुख, ब्रह्मगिरी और कुद्रेमुख दोनों ये कर्नाटक में है, ठीक है। ब्रह्मगिरी से क्या निकलती है, कावेरी नदी, हमने बताया है, ठीक है। और देखिए ये कहाँ है, डोडा बेटा और अनाईमुदी, डोडा बेटा और अनाईमुदी। देखिए डोडा बेटा हमारा कहाँ पे, केरला और तमिलनाडु में बॉर्डर बनाता है, आप ध्यान से देख रहे हैं, ठीक है। अनाईमुदी भी हमारा, अनाईमुदी कहाँ हमारा, केरला में है, ठीक है। अगस्त मलाई कहाँ है हमारा, हमारा ये देखिए बॉर्डर बनाता है केरला और तमिलनाडु के बीच में, ठीक है, केरला और तमिलनाडु के बीच में। देखिए डोडा बेटा का जब आप, आप, आप कर देखेंगे तो आप सब तमिलनाडु में रहेगा, लेकिन इसमें दोनों पाया जाता है, क्या आप देखेंगे केरला और तमिलनाडु, ठीक है, याद रखिएगा, ओके। ये थे हमारे सारे चोटियाँ, ठीक है। अब आइए एक देखते हैं हम लोग इसके, देखिए एक एक केस विस्तार से। देखिए माउंट एवरेस्ट के बारे में देखें, कल हमने देखा था माउंट एवरेस्ट के बारे में, विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। क्या है? विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। इसकी अवस्थिति कहाँ है? नेपाल में, इंडिया में इसकी अवस्थिति नहीं है। एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि माउंट एवरेस्ट कहाँ पे है तो आप नेपाल और तिब्बत लगाएंगे, ठीक है, ओके। इसकी जो ऊंचाई है 8848 मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। अब आइए सेकंड, कंचनजंगा का इंपॉर्टेंट है, पूछ देखिए भारत की दू, सब, भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी ये क्या है? कंचनजंगा। पहली कौन सी है? पहली कौन सी भारत की ऊंची चोटी? तो पहली है हमारी भारत की ऊंची सर्वोच्च पर्वत शिखर के टू है। कौन सी? के टू, गॉडविन ऑस्टिन जिसको बोलते हैं, ठीक है। इसकी अवस्थिति हमने कल देखा था काराकोरम काराकोरम श्रेणी में है, काराकोरम रेंज में है। इसका अन्य नाम क्या है? माउंट गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है। देखिए ये विश्व का अगर पूछा जाए आपसे एग्जाम में विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है, तब आप बताएंगे माउंट एवरेस्ट। अगर एग्जाम में ये पूछा जाए भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है, तब आप क्या बोलेंगे? के टू या गॉडविन ऑस्टिन। अगर पूछा जाए कि भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो क्या बताएंगे? कंचनजंगा, ठीक है। तीसरी कौन सी है? नंगा पर्वत। भारत की तीसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो नंगा पर्वत। इसकी अवस्थिति अभी हमने देखा था नंगा पर्वत की क्या है ये? जम्मू एवं कश्मीर भारत में। इसकी जो ऊंचाई है 8126। देखिए कुछ परीक्षा उपयोगी तथ्य हैं, इसको ध्यान रखिएगा। भारत में कोयले का विशाल भंडार पाया जाता है गोंडवाना शैल में, ठीक है। मैं आपको पठार बताऊंगी तो उसमें बताऊंगी कि गोंडवाना शैल में, में कोयला का भंडार कहाँ पाया जाता है, ठीक है। करेबा भू आकृति पाई जाती, करेबा भू आकृति पाई जाती कहाँ पे? कश्मीर हिमालय में, कश्मीर हिमालय में। विश्व की सबसे नवीन वलित पर्वतों से संबंधित है क्या है? हिमालय, कल हमने आपको बताया था। संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन द्वारा कुट्टा कुट्टानाड की खेती को घोषित किया गया है। क्या घोषित किया गया है? वैश्विक महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली। क्या क्या घोषित किया गया है? वैश्विक महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली। किस खेती को? कुट्टा नाट को। क्या? कुट्टा नाट को, ठीक है। अब आइए कुछ और, और क्वेश्चन है जो एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए यूनेस्को द्वारा वर्ष 1988 में प्राकृतिक महत्व की विश्व धरोहर के रूप में संरक्षित किया गया है। किसको दिया गया 1988 में? नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान। देखिए नंदा देवी कहाँ है हमारे? उत्तराखंड में। कहाँ है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान? कहाँ है ये? ए, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो उत्तराखंड में है। वर्ष 2016 में यूनेस्को द्वारा मिश्रित वर्ग के लिए, देखिए प्राकृतिक महत्व के लिए किसको दिया गया है? नंदा देवी को। और मिश्रित वर्ग के अंतर्गत विश्व धरोहर स्थल के रूप में किसको रखा गया है? कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान को। उडक मंडलम पूर्व ऊंटी नाम, उडग उडग मंडलम पूर्व नाम इसका ऊंटी नामक पहाड़ी स्थित है, कहाँ हमने भी देखा था? नीलगिरी पहाड़ी पर। प्रथम भारतीय महिला जो वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई थी, तो वो कौन है? बछेंद्री पाल है। इन लोगों को आप, आप तो देखे होंगे। दो बार माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली ये महिला पर्वतारोही कौन है? वो संतोष यादव है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं। गंगोत्री एवं केदारनाथ के समीप अवस्थित घाटियां हैं, कौन सी है? भागीरथी और मंदाकिनी नदी, मंदाकिनी घाटी और भागीरथी गंगोत्री एवं केदारनाथ के समीप अवस्थित घाटी है, ठीक है, ओके। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए ये सब एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। ये देखे होंगे रोडो रोडोडेंड्रॉन झाड़ियों सहित अन्य वनस्पतियों से ढकी हुई घाटी है, क्या है? यूथांग घाटी सिक्किम में है। पूछ लेते हैं यूथांग घाटी कहाँ है? तो यूथांग घाटी कहाँ है? हमारे सिक्किम में है। केरल के पलक्कड़म यानी कि पलक्कड़ जिले में स्थित घाटी है, वो कौन सी है? शांत घाटी या मौन घाटी। क्या बोलते हैं? केरल के पलक्कड़म जिले में जो स्थित घाटी है शांत घाटी। तो शांत घाटी कहाँ पे है? वही हमारी है नीलगिरी पर्वत में ही शांत घाटी है, ठीक है, याद रखिएगा।
थूथा पूजा नदी के क्या है? थूथा पूजा नदी की वह सहायक नदी है जो मौन घाटी के वर्षा प्रचुर वनों से उद्गमित होती है। तो कौन सी है? कुंती पूजा नदी, ठीक है। मौन घाटी या साइलेंट वैली राष्ट्रीय पार्क के निकट प्रस्तावित जल विद्युत परियोजना है। कौन सी है? जल विद्युत परियोजना है। तो कौन सी परियोजना है? पत्थरकड़ू जल विद्युत परियोजना केरल में। क्या है? पत्थरकाड़ू, थोड़ा, थोड़ा सा टफ है इसको वर्ड, क्या पढ़िए? पत्थरकाड़ू जल विद्युत परियोजना जो कि केरल में। कहाँ पे है ये? साइलेंट वैली के, साइलेंट वैली राष्ट्रीय पार्क के निकट, ठीक है, प्रस्तावित है अभी, ठीक है। ध्रुवों के अतिरिक्त सबसे बड़ा ग्लेशियर, ध्रुवों के अतिरिक्त सबसे बड़ा ग्लेशियर क्या है? फेडचेंको ग्लेशियर पामीर क्षेत्र में। कहाँ है? फेडचेंको ग्लेशियर पामीर क्षेत्र में। पीर पंजाल का सबसे बड़ा हिमनद जो लाहौल और स्पीति क्षेत्र के चंद्रा नदी घाटी में स्थित है, वो क्या है? सोना पानी। पीर पंजाल का जो सबसे बड़ा हिमना, हिमनद है जो लाहौल और स्पीति क्षेत्र के चंद्रा नदी घाटी में स्थित है, उसको क्या कहते हैं? सोना पानी कहते हैं। अब और देखिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। देखिए दक्षिण भारत की प्रसिद्ध टोडा जनजाति निवास करती है। देखिए नीलगिरी पहाड़ी पर ही टोडा जनजाति भी होती है। एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है कि टोडा जनजाति कौन से राज्य में पूछी पाई जाती है, तो आप क्या बताएंगे? तमिलनाडु में पाई जाती है, ठीक है। केरल एवं तमिलनाडु राज्य की सीमा पर अवस्थित पहाड़ियाँ कौन सी है? अभी हमने देखा है अन्नामलाई पहाड़ियाँ। तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल राज्यों की सीमा पर अवस्थित एक पर्वत ग्रंथि का उदाहरण कौन से? नीलगिरी। देखिए आप अच्छे से अगर समझ लिए होंगे तो आप ये जो मैं पढ़ रही हूँ, जो मैं आपको बता रही हूँ, अब आपको अच्छे से आगे हो गया, ठीक है। देखिए दक्षिण भारत की सर्वोच्च चोटी, सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है बताइए, कौन सी है? आपको पता है अनाई मुदी है, अनाई मुदी। झारखंड के डिरगिया जिले में स्थित पहाड़ी कौन सी है? पारसनाथ हिल। कौन सी पहाड़ी है? पारसनाथ हिल है, ठीक है, जो कि अभी हमने देखा था। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य श्रेणी कौन सी है? सतपुड़ा। अभी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के बीच जो स्थित श्रेणी है उसको क्या बोलते हैं? सतपुड़ा, ठीक है। ब्लू माउंटेन के नाम से जाना जाता है। देखिए मिजोरम को भी बोलते हैं ब्लू माउंटेन, ठीक है, ब्लू पीक बोलते हैं मिजोरम में, लेकिन आपको एग्जाम में कोई एक ही दिया होगा, अगर बोथ दिया हो तो दोनों लगाएंगे, ठीक है। नीलगिरी पहाड़ी एवं मिजोरम में स्थित फवांगपुई को ब्लू माउंटेन जाना जाता है। मिजोरम में स्थित फवांगपुई को ब्लू माउंटेन के नाम से जाना जाता है। अब आइए हम देखते हैं कुछ प्रमुख घाटियाँ हैं, ठीक है, प्रमुख घाटियाँ हैं कुल्लू घाटी, नेलांग घाटी, मुरका घाटी, यूथांग घाटी भी हमने देखा था सिक्किम में है, ठीक है, सिक्किम में है यूथांग घाटी। जुकू घाटी कहाँ है? ये नागालैंड में। सांगला घाटी, ठीक है, सांगला घाटी, ये सब कुछ घाटियाँ हैं, ठीक है, तो कुछ घाटियां हैं। देखिए कुल्लू घाटी आपको तो बहुत फेमस है, कुल्लू मनाली, तो ये कहाँ है? आप कहाँ पाएंगे? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। ये सब धौलाधार एवं पीर पंजाल श्रेणी में। देखिए जो भी पर्यटन स्थल है ये हमारे, कल हमने बताया था आपको हिमालय के बारे में कि बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय। तो जितने भी पर्यटन स्थल होंगे वो सारे हमारे लघु हिमालय में ही पाए जाते हैं। जितने हैं जो कुल्लू है, मनाली है, ये सब हमारे लघु हिमालय में ही है, ठीक है। तो जो इसकी अवस्थिति है क्या है? धौलाधर कहाँ है? धौलाधर और पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के मध्य हिमाचल प्रदेश में, समझ गए आपको, ठीक है। देखिए जुकू घाटी कहाँ है? नागालैंड में, आपको बता दे रही हूँ क्या है, एक मिनट। जुकू घाटी हमारे यहाँ पे है, कहाँ है जुकू घाटी? नागालैंड में है, ठीक है। जुकू घाटी कहाँ है हमारा? यहाँ पे हमारा क्या है? जुकू घाटी, ठीक है, नागालैंड में है, ठीक है, ठीक है। जुकू घाटी कहाँ हमारा? जुकू घाटी मैं आपको बता दे रही हूँ, जुकू घाटी सारी घाटी बता दे रही हूँ आपका अवस्थिति। जुकू घाटी हमारी कहाँ है? जुकू घाटी हमारा कहाँ है? ना, वो नागालैंड में है, ठीक है, नागालैंड में जुकू घाटी है। और कौन सी घाटी ने देखा था? कुल्लू घाटी। कुल्लू घाटी हमारी कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। कहाँ है यहाँ पे? कुल्लू घाटी, ठीक है। और कौन सी घाटी? नेलांग घाटी। नेलांग घाटी ये कहाँ हमारा? उत्तराखंड में है। कहाँ? यहाँ पे हमारी नेलांग घाटी है, ठीक है, याद रखिएगा।
और जो मूर्खा घाटी है हमारी, ये मूर्खा बोलते हैं या मरखा घाटी बोलते हैं, ये हमारी लद्दाख में है। कौन सी घाटी है? मरखा घाटी लद्दाख में है, ठीक है। आप सबकी अवस्थिति याद कर लीजिए। यूथांग घाटी भी हमने देखा था सिक्किम में, यूथांग घाटी। सांगला भी घाटी हमारी कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में सांगला भी घाटी है। सांगला घाटी भी हमारी कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। किन्नौर हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, ओके। अब आइए हम लोग देखते हैं। देखिए ये देखिए कुल्लू घाटी भी हमने देखा, धौलाधार और पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के मध्य हिमाचल प्रदेश में। जुकू घाटी की बात करें तो कहाँ है ये? नागालैंड में भी देख लिया। सिक्किम की बात करें गंगटोक सिक्किम, अन्य नाम इसका क्या है? हॉट स्प्रिंग। क्या है? Hot spring. Sangla घाटी की बात करें तो ये भी हिमाचल प्रदेश में है, अवस्थिति हिमाचल प्रदेश किन्नौर में है। इसका जो विशेष तत्व क्या है इसका? पर्वत चोटियों और बसपा नदी से ये, ये घिरी हुई होती है, ठीक है, ओके। नेलांग घाटी कहाँ है? अभी हमने बताया नेलांग घाटी कहाँ है? उत्तराखंड। उत्तरकाशी जिला स्थित गंगोत्री नेशनल पार्क में उत्तराखंड में है। घटनाक्रम थोड़ा देखिए यहाँ पे, वर्ष उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद नागरिकों के लिए ये जो नेलांग घाटी था ये बंद कर दिया गया था और वर्ष दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार पंद्रह में पुनः पर्यटकों के लिए ये खोल दिया गया है, ठीक है। मरखा घाटी अभी हमने बताया है लद्दाख जो कि केंद्र शासित प्रदेश है। अब हम देखते हैं भारत के प्रमुख दर्रे। देखिए आज मेरा थोड़ा लेक्चर बड़ा हो जाएगा क्योंकि मैं चाह रही हूँ कि अभी ही सारा जो ये चैप्टर है आपका भौतिक विभाजन ये सारा खत्म कर दूँ, क्योंकि एग्जाम की डेट थोड़ा नज़दीक आ रही है, ठीक है। तो क्या करिए, क्योंकि जब होता है ना एग्जाम की डेट नज़दीक आती है तो आपकी पढ़ने की कैपेसिटी भी डबल हो जाती है। तो मैं यही चाह रही हूँ कि थोड़ा सा लेक्चर बड़ा हो जाए ताकि मैं जल्दी से जल्दी सब कुछ मैं कवर कर सकूँ, ठीक है। बहुत कुछ पढ़ाना है, ठीक है, ओके। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दर्रे हैं। देखिए ये दर्रे आपको पता ही है, ये दोनों दर्रे कहाँ हैं? महा-, महाराष्ट्र में थे, जो कि थालघाट और भोरघाट दर्रे आपको पता ही है, ठीक है। भोरघाट कहाँ है? मु-, मुंबई टू पुणे। और थालघाट का, थालघाट दर्रे कहाँ है? मुंबई टू नासिक। पालघाट दर्रे हमारे कहाँ हैं? और हमारे सेनकोट दर्रे भी यहाँ पे हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने देख लिया था। अब हम देखेंगे यहाँ पे दर्रे, ठीक है, यहाँ वाले दर्रे। देखिए जो अब दर्रे हैं इससे क्वेश्चन बन जाते हैं। ओके देखते हैं। देखिए जो मिंटेक और जोजिला दर्रा है, क्या है? जो हमारा मिंटेक और जोजिला दर्रा है, एक मिनट, जो मिंटेक और जोजिला दर्रा है, ये जोजिला दर्रा है, ये हमारे लद्दाख में, कहाँ पे है ये? लद्दाख में। यहाँ पे दर्रा है कौन सा है? ये दोनों हमारे लद्दाख में, ठीक है। मैं अलग अलग कलर से आपको हाईलाइट कर दे रही हूँ। जो हमारे क्या है, मिंटेक और जोजिला दर्रा है, ये लद्दाख में है, ठीक है। पीर पंजाल और बनिहाल दर्रे जो हैं ये हमारे कहाँ पे है? जे एन के, जम्मू और कश्मीर पे है, ठीक है। और आप देखिए बड़ाला चाला और सिपकिला दर्रा, बाड़ा चाला और सिपकिला दर्रा, ये दोनों हमारे कहाँ हैं? ये दोनों हमारे कहाँ हैं? ये दोनों हमारे कहाँ पे है? ये, ये हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में। बड़ा, बड़ा, बड़ा लाचा या सिपकिला दर्रा, ठीक है, और रोहतांग भी है, ठीक है। ये कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में। और अब आप देखिए नीति माना लिपू लेख, नीति माला और लिपू लेख, तो ये सब हमारे कहाँ हैं? ये, ये हमारे उत्तराखंड में है। और नाथुल्ला और जेलेप्सा दर्रा ये कहाँ है? सिक्किम में, ठीक है। नाथुल्ला और जेलेप्सा दर्रे हमारे कहाँ हैं? सिक्किम में, ठीक है। अब अगर हम बात करें बुमला और दीफू, बुमला और दीफू और पांग सांड, ये सब हमारे कहाँ हैं? आंध्र, वो अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। बुमला, दीफू, पाकसंड ये कहाँ है हमारे? ये अरुणाचल प्रदेश में। तुजू हमारा कहाँ है? यहाँ पे हमारा मणिपुर है। क्या है? मणिपुर है, ठीक है। जिलेप्सा अभी हमने बताया, जिलेप्सा नाथुला, यानी कि नाथुला नॉर्थ में है, जिलेप्सा साउथ में है, ठीक है। अब आपको मैप से याद हो गया होगा, ठीक है। देखिए एक बार और रिपीट कर लीजिए।
जो पीर पंजाल और बनिहाल दर्रा है ये दोनों जम्मू और कश्मीर में है। मिंटेक और जोजिला दर्रा है ये दोनों लद्दाख में है। बड़ा लाचला, बड़ा लाचा ला सिपकिला ये दोनों हमारे कहाँ हैं? हिमाचल प्रदेश में है। नीति माना लिपुलेख ये तीनों उत्तराखंड में कई बार पूछा गया है। नाथुला और जेलेप, जेलेप सा नहीं, या जेलेपसा बोलते हैं या इसको बोलते हैं जेला, जेलेपला, जेलेपला ये दोनों हमारे कहाँ हैं? सिक्किम में। बूमला, बूमला, दीपू, पागसंड ये हमारा अरुणाचल प्रदेश में है। तुजू हमारा मणिपुर में, ठीक है। ये सब हमने अभी देखा था। अब आइए देखते हैं इनकी विशेषताएं क्या हैं, ठीक है। देखिए जो हमारा जोजिला दर्रा है इसकी जो अवस्थिति हमने बताया था लद्दाख में है। इसकी विशेषता क्या है? श्रीनगर को, श्रीनगर से लेह को जोड़ने का मार्ग है। क्या है? यानी कहने का मतलब ये है कि श्रीनगर से हम लेह जा सकते हैं। तो किस रास्ते से जा सकते हैं? जोजिला दर्रा से। लेह जा, आप ऐसे याद कर ले सकते हैं, लेह जा, लेह जा, तो जोजिला दर्रा आप ध्यान में आपके रहेगा, ठीक है। यानी कि लेह जा, देखिए लेह जाना है किससे? जोजिला से, जोजिला से। अब बनिहाल की बात करें, अभी हमने देखा था बनिहाल कहाँ है? जम्मू एवं कश्मीर की है। यानी कि जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग क्या है? ये बनिहाल है, बनिहाल ना मतलब श्रीनगर जा, बनिहाल यानी जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग क्या है। देखिए दो तीन बार आप पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है, ओके। ये पूछा जाता है कि श्रीनगर से ले जाने, लेह को जाने वाला मार्ग क्या है? जोजिला, ठीक है। जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग क्या है? बनिहाल। पीर पंजाल, पीर पंजाल की भी देखा हमने अवस्थिति कहाँ है? जम्मू एवं कश्मीर में पीर पंजाल की अवस्थिति है। इसकी जो विशेषताएं हैं, क्या विशेषता है इसकी? कुल गाँव से कोठी जाने का मार्ग, क्या विशेषता है? कुल गांव से कोठी जाने का मार्ग। इसकी जो अवस्थिति है, सिपकिला दर्रा की अगर बात कर रहे हैं तो हिमाचल प्रदेश में है। शिमला से तिब्बत जाने का मार्ग हम इसी दर्रे से जाते हैं, सिपकिला, ठीक है, ओके। अब आइए हम देखते हैं भारत के प्रमुख दर्रे और इनकी सूची। यानी कहने का मतलब है कि लद्दाख में कौन कौन से दर्रे हैं, आप एक बार इसको देख लेंगे और एग्जाम में कोई भी दर्रा पूछ लिया जाएगा तो आप उसको आसानी से बता लेंगे, ठीक है, ओके। आइए देखते हैं लद्दाख में इसके दर्रे कौन से हैं? कराकोरम, चांगला, खारदुला और जोजिला। हमने भी पढ़ा था ने, उसमें मिंटेक और जोजिला दर्रा के बारे में, ठीक है। लेकिन कराकोरम भी रेंज भी है, ये आपको पता चल जाएगा ये लद्दाख में। चांगला और खारदुला को आप याद रखिएगा, चांगला और खारदुला। हम बात अगर करें हिमाचल प्रदेश की तो हिमाचल प्रदेश में क्या है ये आप याद रखिएगा, बड़ा लाचा और सिपकिला रोहतांग, ये तीनों आप पहले याद कर लीजिएगा, ठीक है। फिर आप यांगची दीवान एक बार पूछा गया था, यांगची दीवान, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। भाभा, भाभा, परंगला, मनीरंग, ठीक है, इस वजह से पढ़ लीजिए, अगर एग्जाम में लगा लीजिए, वरना जो मैंने अभी बताया यही मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसी से क्वेश्चन बन जाते हैं। सिक्के में नाथुला, जेलेपला, जेलेपला, ठीक है, दो दर्रे हैं। अब आइए उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड में कौन कौन से इंपॉर्टेंट है? नीति, नीति, मुलिंगला, माना, लिपुलेख, नामा, ये, ये हमारे इतने इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेकिन सिनला पढ़ लीजिए, किंगरी विंगरी, रालन धुर्रा, ये सब आप पढ़ लीजिए, लेकिन पढ़, लेकिन याद कर लीजिए इन सबको, नामा, लिपुलेख, माना, मुलिंगला, नीति। आप इसको ऐसे ध्यान रखिएगा जिसमें नामा, माना ये सब आए तो आप देख लीजिएगा ये उत्तराखंड का है, ठीक है। जम्मू कश्मीर में अभी हमने देखा था पीर पंजाल और बनिहाल है। अरुणाचल प्रदेश में हमने देखा था बोनिया, बोमडिला, यांग, याप, दीपू, सेला। याद रखिएगा जो सेला है ये आप उत्तराखंड में ना लगा दीजिएगा, ये कहाँ पे है, ये अभी ये हमारे कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। बोमडिला, सेला, दीफू, यांगयाप, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में है। अब आइए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, ठीक है। देखिए अलकनंदा की सहायक नदी सरस्वती का उद्गम होता है, कहाँ से होता है? देवताल झील से, ठीक है। जब आपको झील पढ़ाऊंगी तब आपको उसमें अच्छे से समझ में आ जाएगा, बट आप अभी इसमें ऐसे मोटा मोटा देख लीजिए। देवताल झील स्थित है माना दर्रे में। देवताल झील कहाँ स्थित है? माना दर्रे में। माना दर्रा क्या कहाँ जोड़ता है? उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ते हैं। देखिए सिक्किम को, सिक्किम को तिब्बत से, वो हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से कौन जोड़ता है बताइए? वो शिपकिला दर्रा जोड़ते हैं, जो कि अभी हमने बताया था, ठीक है, ओके। और माना दर्रा को उत्तराखंड से तिब्बत को कौन जोड़ता है? माना दर्रा। देखिए माना दर्रा की जो अवस्था थी अभी मैं देखा था उत्तराखंड में, इसका अन्य नाम क्या है? चिरबितियाला या डुंगरीला। क्या है? चिरबितियाला या डुंगरीला। इसका जो विस्तार है नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व से जास्कर पर्वत श्रेणी के पूर्वी छोर तक इसका क्या है, ऐसे विस्तार है, ठीक है, ओके। अब देखते हैं हम सिक्किम राज्य से संबंधित प्रमुख दर्रे। देखिए इसके जो दर्रे हैं कौन कौन से हैं, अभी देखा था सिक्किम में नाथुला और जेलेपला। जो नाथुला है हमारे, आप बस इतना ध्यान रखिए, इसके बारे में इतना आप डिटेल मत पढ़िए, बस इतना ध्यान रखिए जो गंगटोक जिले को लिहाजा तिब्बत से जोड़ने वाला मार्ग गुजरना वो जेलेपसा से ही जाता है, जेलेपला ही जाता है, ठीक है। जो नाथुला है भारत एवं चीन के मध्य तीसरा सीमा व्यापार पॉइंट है। बस एक मोटा मोटा आप जाने रहिए, लेकिन एग्जाम में बस आपको आपसे यही पूछेगा कि किस राज्य में है, ठीक है, यही एग्जाम में पूछ लिया जाएगा, ठीक है। इसकी ऊंचाई कितनी है, आप बस इतना ध्यान रखिए, इसको याद करने की कोई भी जरूरत नहीं है। देखिए मैं आपको वो बता रही हूँ जिससे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। फालतू का आप, आप सब कुछ याद नहीं कर सकते हैं। जीएस एक समुद्र है, सिर्फ आप वही पढ़िए जो एग्जाम की दृष्टि से आपको जरूरत है और इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पढ़ने को तो आपको बहुत है, पूरी पूरी इस पर दर्रे पर रिसर्च की जा सकती है, इतने दर्रे हैं, ठीक है, लेकिन वही आपको पढ़ने हैं जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम देखते हैं उत्तर पूर्वी हिमालय क्षेत्र के प्रमुख दर्रे विशिष्ट तत्व। मैंने क्या मोटा मोटा आप देख लीजिए, बोमडिला दर्रा कहाँ पाया जाता है, यानी बोमडिला बोलो या बामडिला बोलती है, कहाँ पाए जाते हैं? अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में पाए जाते हैं। पश्चिम कामेंग जिला और लिहासा तिब्बत को जोड़ने वाला जो दर्रा है, आप बस इतना ध्यान रखिए, जो बामडिला दर्रा है ये तिब्बत को जोड़ता है, भारत को तिब्बत से जोड़ता है। भारत का कौन सा स्टेट? तो वो अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है। यांग याप दर्रा ये भी कहाँ अवस्थित है? अरुणाचल प्रदेश में है। इसके निकट से ब्रह्मपुत्र नदी का भारत में प्रवेश होता है, ठीक है। अब हम देखें तुजू दर्रा, अभी मैंने बताया था मणिपुर में इसकी अवस्थिति है। इम्फाल से तामू या म्यांमार जाने वाले मार्ग का गुजरना है। देखिए जब आप मेंस लिखेंगे तब आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, इनकी डिटेल के बारे में जानना। लेकिन आप अभी ऐसे जानिए, दीफू दर्रा कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में दीफू दर्रा है, जो भारत म्यांमार सीमा पर स्थित है, ठीक है। पांगसौ पांगसान दर्रा इसकी अवस्थिति कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। भारत म्यांमार सीमा पर भी स्थित है। पांगसौ पांगसान दर्रा और दीफू दर्रा भी अवस्थित है। तुजू दर्रा हमारा कहाँ है? मणिपुर में। अब हम देखेंगे पश्चिम घाट के प्रमुख दर्रे, जो कि अभी हम पढ़कर आए हैं। देखिए सब रिवाइज, सब आपका रिवीजन ही हो रहा है। अगर आपने पहले अच्छे से पढ़ लिया है ध्यान लगाकर, तो यहाँ भी आपको क्या मिलेगा? रिवीजन करने का ही मिलेगा, तो आप परेशान मत होइए, ठीक है। लेकिन जो थाल घाट, थाल घाट दर्रा है, इसकी जो अवस्थिति है महाराष्ट्र में है। इससे जो संबंधित तथ्य क्या है? थाल घाट दर्रे ये क्या जोड़ता है? मुंबई से नागपुर, मुंबई से नागपुर और कोलकाता सड़क मार्ग और रेल मार्ग का गुजरना होता है। जो भोरघाट दर्रा है ये कहाँ अवस्थित है? महाराष्ट्र में। इसमें क्या है? मुंबई से पुणे, पुणे से बेलगावी और चेन्नई रेल मार्ग एवं सड़क मार्ग का गुजरना है। अब वहाँ हम देखे थे मुंबई टू नासिक देखे थे, यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं? मुंबई टू पुणे, थोड़ा और इसे बढ़ा दिया गया, जो कि सड़क मार्ग और रेल मार्ग का गुजरना दोनों हो गया, ठीक है। बालघाट दर्रे की बात करें तो इसको अन्य नाम क्या बोलते हैं? पलक्कड़ गैप बोलते हैं। इसकी अवस्थिति कहाँ है? केरल में है। इसमें कोझिकोड, त्रिशूल, कोयम्बटूर, ईरोड रेल मार्ग और सड़क मार्ग का गुजरना। देखिए जो मैंने थालघाट और भोरघाट दर्रा और पालघाट दर्रा बताया था वही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए नीलगिरी और अन्नामलाई पर्वत श्रेणियों के श्रेणियों में स्थित दर्रा है, कौन सा है? याद रखिए पालघाट दर्रा, मैंने अभी आपको स्थिति पहले बताई थी। भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ में, भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ के दौरान बंद किए गए जिस दर्रे को 6 जुलाई 2006 को भारत एवं चीन के बीच व्यापार बढ़ाने के लिए पुनः खोल दिया, तो कौन सा दर्रा है? नाथुला दर्रा, नाथुला दर्रा, ठीक है। देवताल झील से संबंधित दर्रा है, कौन देवताल से? देव को माना है, ऐसे याद कर लो, देव को माना है तो माना, माना दर्रा। भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा दर्रा यांगची दीवान, यांगची, यांगची दीवान, ठीक है। यांगची जो दीवान है भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट, खारदुल्ला और बड़ा लाचा दर्रे क्रमशः अवस्थित हैं लद्दाख एवं और हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। खारदुल्ला में भी देखा था कहाँ है, लद्दाख में, और बड़ा लाचा दर्रा में देखा था हिमाचल प्रदेश में। किगरी विंगरी या कुंगरी भिंगरी नामा मुलिंगला दर्रा कहाँ अवस्थित है, मैंने क्या बताया आपको? उत्तराखंड में। उत्तराखंड में अवस्थित वह दर्रा जिसका उपयोग कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए किया जाता है, तो कौन सा है? लिपुलेख, यानी कि कैलाश का लिख लिया, ऐसे आप कुछ याद रख सकते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे भारत के कुछ अन्य प्रमुख दर्रे, ठीक है। देखिए आप बस उतना याद रखिएगा, इसको एक बार आप देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए चांगला, चांगला कहाँ है हमारे? केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में है। इसका जो नामकरण है चांगला बाबा मंदिर पर किया गया है। विशेषतः लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। वही अगर हम बात करें नीति की दर्रा की, ये उत्तराखंड में है, उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ना है, ठीक है। बुमला है, इसकी जो अवस्थिति है अरुणाचल प्रदेश से, बार बार वही चीज़ें आ रही हैं, तो आपको कितनी बार रिपीट हो गया कि ताकि ये आपको एकदम यहीं पर याद हो गया होगा अब तक। तो इसकी विशेषता है बुमला की, अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ना, ठीक है। मुलिंगला गंगोत्री के उस में स्थित मौसमी दर्रा, ये उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। उत्तराखंड को नीति भी जोड़ता है, मुलिंगला भी जोड़ता है, ठीक है। रोहतांग क्या है? हिमाचल प्रदेश में कुल्लू घाटी को लाहौल स्पीति घाटी से जोड़ता है ये रोहतांग दर्रा, ठीक है। जो लोग गए होंगे उन्हें पता होगा, ठीक है। रोहतांग दर्रे से होकर जाते हैं, ठीक है, ओके। अब हम देखेंगे भारत के प्रमुख हिमनद। देखिए जो हिमनद है, ये हिमनद कहने का मतलब है कि यहाँ पे हिम हिम पाए जाते हैं, यानी कि बर्फ आइस पाए जाते हैं, तो उन्हीं का नाम है, ठीक है। देखिए ये, ये मैंने आपको बताया था, यहाँ से यहाँ तक के रीजन है, यहाँ पे ट्रांस हिमालय इसको बोलते हैं या पार हिमालय बोलते हैं, ठीक है, ट्रांस हिमालय या पार हिमालय। और ये जो हमारा यहाँ पे है, ये हमारा कहाँ पे है, ये, ये उत्तराखंड है। ये उत्तराखंड में हमारा क्या है, यानी कि बृहद हिमालय, बृहद हिमालय, फिर मध्य हिमालय, फिर शिवालिक हिमालय, ये सब इसमें पाए जाते हैं, ठीक है, ओके। तो ग्लेशियर होते हैं, इसी से हमारे क्या होते हैं, पानी धीरे धीरे आता रहता है। इसी से हमारा क्या, जब जब ग्लेशियर पिघलता है, जब हमारे इन्वायरमेंट में गर्म होता है, तब ये ग्लेशियर पिघलते हैं, इसी से हमारे पानी आ जाते हैं। लेकिन कभी कभी क्या हो जाता है, ये, ये बहुत हमारे लिए खतरा हो जाता है, जो समुद्री तट पर रहते हैं, ठीक है, वहाँ पे ये डूबने का खतरा रहता है, क्योंकि तेज़ी से इन्वायरमेंट चेंज होगा, गर्मी होगा, तो ग्लेशियर, ग्लेशियर की जो मात्रा होगी पिघलने की, वो बहुत बड़ी मात्रा होगी, जिससे हम, हम लोग जो, जो कोस्टल एरियाज हैं वो डूब भी सकते हैं, ठीक है। ये एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन सी, अगर, अगर, अगर हमारे ग्लेशियर में टेम्परेचर वृद्धि कर दी जाए तो क्या होगा, तो जो हमारे कोस्टल एरियाज हो जाएंगे वो डूब जाएंगे, ठीक है। अब आप देख रहे हैं ट्रांस हिमालय में कौन कौन से हमारे ग्लेशियर है, हिस्पर, कौन से, हिस्पर, बियाफो, बाल्टोरा, सियाचिन, ड्रांगडोम, याद रखिए कौन कौन से हैं। देखिए सियाचिन, हिस्पर, बियाफो, बाल्टोरा, चोंगुलुगमा, ड्रांगडोम, ससाइनी, याद रखिएगा क्या क्या है, कई बार मैं इसलिए रिपीट करती हूँ ताकि आपको यहीं पे याद हो जाए। सियाचिन, हिस्पर, बियाफो, बाल्टोरो, चोंगुलुगमा, ड्रांगडोम, ससाइनी, ठीक है।
ये सब किसके हैं? ट्रांस हिमालय, पार हिमालय, ठीक है। अब हम देखेंगे उत्तराखंड में कौन कौन से ग्लेशियर है। यमुनोत्री, ठीक है, जिससे यमुना, जिससे यमुना, यमुना नदी निकलती है। गंगोत्री से गंगा नदी निकलती है। सतोपंथ, मिलाम ग्लेशियर, पिंडरी, कफनी, ये सब उत्तराखंड के ग्लेशियर है। जेमू ग्लेशियर सिक्किम में, याद रखिएगा, पूछा गया जेमू ग्लेशियर कहाँ है? सिक्किम में। देखिए कुछ हमारे, देखिए जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का डेटा है, इनके अनुसार क्या है, ध्रुवों के अतिरिक्त सबसे बड़ा ग्लेशियर फिनचेको ग्लेशियर जो कि पामीर क्षेत्र में स्थित है। दूसरा सबसे बड़ा जो ग्लेशियर है सियाचिन है। लेकिन एग्जाम में अगर पूछा जाता है सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है, तो हम लोग क्या लगाते हैं? सियाचिन ही लगाते हैं, ठीक है, सियाचिन ही लगाते हैं, शशानी नहीं लगाते हैं। अब हम देखते हैं उत्तराखंड के प्रमुख हिमनद कौन कौन से। उत्तराखंड में चौराबाड़ी हिमनद यानी ग्लेशियर, मिलाम ग्लेशियर या गंगोत्री ग्लेशियर, इसकी अवस्थिति कहाँ है? बस आप इतना याद रखिए, ये सब उत्तराखंड में पाए जाते हैं। बस अवस्थिति एक बार ऐसे मोटा मोटा पढ़ लीजिए, बट आपको याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। गढ़वाल हिमालय उत्तरकाशी जिला में, कुमाऊं क्षेत्र में स्थित पिथौरागढ़ जिला में, केदारनाथ मंदिर में उत्तर दिशा में रुद्रप्रयाग जिला में ये क्या है? ये चौराबाड़ी ग्लेशियर है। मिलाम ग्लेशियर में क्या है? कुमाऊं क्षेत्र में स्थित पिथौरागढ़ जिले में। गंगोत्री हिमनद क्या है? गढ़वाल हिमालय में, ठीक है, उत्तरकाशी जिला में। अब हम देखेंगे प्रायद्वीपीय पठार। क्या देखेंगे? जो प्रायद्वीपीय पठार है ये क्या है? देखिए उत्तर भारत के मैदान के दक्षिण में भारत का विशाल प्रायद्वीपीय पठार विस्तृत, मैंने आपको बताया था ये ऐसा है, ये इसको क्या बोलते हैं? प्रायद्वीपीय पठार, जिसका निर्माण अभी हमने देखा था, निर्माण कैसे हुआ है? गोंडवाना लैंड के, गोंडवाना लैंड के टूटने एवं अफवाह के कारण से क्या हुआ? निर्माण हुआ है। इसकी जो आकृति है, क्या बताया था हमें? मेज की आकृति के समान इसका जो स्थल है। संबंधित शैलें कौन कौन सी हैं? देखिए सब हमने अभी आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है, तो मैं आपको बस बता दे रही हूँ ऐसे। क्रिस्टली अग्नेय शैल और रूपांतरित शैल इसमें पाई जाती है, ठीक है। प्रायद्वीपीय भारत के चट्टानों की उत्पत्ति लगभग 3600 मिलियन वर्ष पूर्व हो चुकी है, यानी हिमालय से बहुत ही ये पुराना है, ठीक है। अब देखिए प्रायद्वीपीय पठार के कौन कौन से भाग हैं? केंद्रीय उच्च भूमि, दक्कन का पठार, पूर्वी पठार और उत्तर पूर्वी का पठार। सबसे पहले हम देखेंगे केंद्रीय उच्च भूमि। देखिए केंद्रीय उच्च भूमि हमने क्या क्या देखेंगे, जो सेंट्रल उच्च भूमि उसमें क्या क्या देखेंगे? नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो मालवा के पठार के अधिकतर भागों में फैला है, इसमें हम देखेंगे बुंदेलखंड का पठार, विंध्यन श्रेणी, सतपुड़ा श्रेणी, अरावली पर्वत श्रेणी, मेवाड़ का पठार और मालवा का पठार। देखिए मैं अभी आपको मैप के थ्रू ये सब लोकेशन बता दे रही हूँ, ठीक है, ओके, एक मिनट। देखिए मैं इन सब की आपके लिए अवस्थिति बता दे रही हूँ, ठीक है, कि कहाँ पे बुंदेलखंड का पहाड़ है और कहाँ पे अरावली का, अरावली पर्वत श्रेणी है। देखिए मैं आपको मैप के थ्रू बता देती हूँ, देखो आपको यहीं बता देती हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो ये रीजन है, यहाँ पे जो ऐसे गया है, यहाँ पे जो हमारी है ये अरावली का पट क्या है, ये अरावली माउंटेन है। क्या है माउंटेन है? अरावली माउंटेन है। और यहाँ पे जो है ऐसे गए हैं, यहाँ पे जो है विंध्यन माउंटेन है। कौन सी माउंटेन है? विंध्यन माउंटेन है, ठीक है। यहाँ पे विंध्यन माउंटेन है और विंध्यन माउंटेन के नीचे ही सतपुड़ा है। क्या है? सतपुड़ा है, ठीक है, यहाँ पे ही सतपुड़ा है, ठीक है। देखिए यहीं से ही आप एक चीज़ और ध्यान रखिए, यहीं से सतपुड़ा नदी के, ये सतपुड़ा, सतपुड़ा पहाड़ी से ही, जो सतपुड़ा पहाड़ी से ही दो नदियां निकलती हैं, ठीक है, यानी कि एक इन्हीं के बीच में एक होता है नर्मदा, जो कि ये हमारे अरबियन, ये हमारा देख रहे हैं, ये अरब सी है, ये हमारा अरब सी है और ये हमारा बे ऑफ बंगाल है और नीचे आपको पता है कि हिंद महासागर है, ठीक है, हिंद ओशन है, ठीक है। तो यहाँ से आप देख रहे हैं जो ये सतपुड़ा रेंज है, इसी के जो नॉर्थ में, यानी कहने का मतलब ये है कि जो नर्मदा घाटी का जो ओरिजिन है ये तो अमरकंटक पहाड़ अमरकंटक पहाड़ से ही होता है, यानी कि अमरकंटक माउंटेन से ही नर्मदा नदी निकलती है। लेकिन ये सतपुड़ा के नॉर्थ में कौन सी नदी है, तो क्या बोलेंगे, नर्मदा। और साउथ में कौन सी नदी है, तो साउथ में जो नदी है ताप्ती, ठीक है, ताप्ती। देखिए ये दोनों नदियाँ आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है कि नर्मदा और ताप्ती नदी किन, किन के बीच में बहती है, ठीक है, तो कौन सी रेंज है, सतपुड़ा रेंज के बीच में बहती है। और देखिए इनकी क्या विशेषता है, ये अपनी जो, ये जो अपना जल गिराती है ये भ्रंश घाटी में गिराती है। कहाँ गिराती है, भ्रंश घाटी में ये अपना जल गिराती है। देखिए भ्रंश घाटी वो होती है, ये भूमि का निचला भाग क्या कहलाता है, भ्रंश घाटी। भ्रंश घाटी क्या है, देखिए भूमि है, भूमि का जो निचला भाग है उसको बोलते हैं भ्रंश घाटी। ये अपनी जो जल गिराती है ये भ्रंश घाटी में ही गिरती है, ठीक है, ठीक है। अगर आप, जब मैं आपको पढ़ाऊंगी नदियों वाले चैप्टर, तो कुछ रिवर्स ऐसी होती है जो एस्चुरी बनाती हैं और कुछ डेल्टा बनाती हैं, ठीक है। तो आप समझ गए। देखिए क्या अभी मैंने बताया था, यहाँ पे हमारी क्या है, यहाँ पे हमारी अरावली माउंटेन है, यहाँ पे हमारी विंध्यन है और विंध्यन के नीचे ही सतपुड़ा है, ठीक है, सतपुड़ा रेंज है, ठीक है। तो ये हमारी रेंज है। अब अगर हम पठार की अगर हम बात करें तो पठार हमारा, देखिए मालवा जो पठार है, जो मालवा पठार है, तो ये जो मालवा पठार है ये किनके बीच में है, ये अरावली और विंध्यन के बीच में जो है ये मालवा का पठार। यहाँ पे जो है आप ध्यान रखिएगा मालवा का पठार। देखिए अब आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, आप जो आपको जो मैं बता रही हूँ सिर्फ आप वही मैप आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। मैंने बताया है वीडियो लंबी हो जाएगी थोड़ी सी, ठीक है। तो मालवा का जो पठार है ये हमारी अरावली रेंज और विंध्यन रेंज के बीच में पाई जाती है मालवा का पठार, ठीक है। अब हम देख रहे हैं दंडकाराय, क्या है दंडकाराय। देखिए दंडकाराय यहाँ पे है, यहाँ पे छत्तीसगढ़, ठीक है। मोस्टली इसका जो विस्तार है छत्तीसगढ़ में है, लेकिन और भी राज्य में है, ठीक है। कहाँ है, उड़ीसा में है, ठीक है, उड़ीसा है, छत्तीसगढ़ है, आंध्र प्रदेश है, ठीक है, तेलंगाना में है, ये सब दंडकाराय का ये क्षेत्र है। महाराष्ट्र में भी ये दंडकाराय का ये क्षेत्र पाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दंडकाराय वाले, ठीक है, ओके। और कौन सा, और कौन सा पठार था हमें, छोटा नागपुर का पठार। देखिए जो छोटा नागपुर का जो पठार है ये हमारा यहाँ पे है, यहाँ पे है। जो छोटा नागपुर का पठार है ये हमारा, ये हमारा पठार है, कहाँ पे है ये, यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे कौन सा पठार है, छोटा नागपुर का पठार है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कौन सा पठार आता है और भी जान लीजिए, यहाँ पे आता है महाराष्ट्र का पठार, कौन सा आता है, महाराष्ट्र का पठार आता है, ठीक है। देखिए और, और क्या आता है, यहाँ पे आप देख रहे हैं तेलंगाना का पठार है, ठीक है, तेलंगाना का पठार है। यहाँ पे भी आप देख रहे हैं क्या है, कर्नाटक का पठार है, क्या है, कर्नाटक का पठार। अब तो अब आपको अवस्थिति का पता लग ही गया होगा, ठीक है। एक बार अच्छे से आप देख लीजिए। देखिए मैंने आपको बताया है जो मालवा पठार है अरावली रेंज और विंध्यन के बीच में पाया जाता है, ठीक है। महाराष्ट्र का पठार यहाँ पे पाया जाता है और कर्नाटक का पठार ये है, तेलंगाना का पठार ये है, ये बस ऐसे देख लीजिए। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, छोटा नागपुर का पठार कहाँ है, ये अवस्थिति आप ध्यान रखिएगा। और दंडकाराय का पठार कौन सा है ये भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। ओके, हो गया अब आपका सतपुड़ा विंध्यान सब मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ओके, अब आइए हम लोग देखते हैं। देखिए सब इसमें देखिए मेवाड़ का पठार, ठीक है, मेवाड़ का पठार और मालवा का पठार, अरावली पठार, बुंदेलखंड का पठार देखिए कहाँ है, बुंदेलखंड का पठार जो है यहाँ पे है। देखिए थोड़ा से बुंदेलखंड का जो पठार है हमारा ये यहाँ पे, जो मालवा पठार, मालवा पठार इधर है, तो मालवा पठार के थोड़ा सा नॉर्थ में आप जाइए, यहाँ पे आपको मिल जाएगा बुंदेलखंड का पहाड़। और थोड़ा सा बुंदेलखंड के आप थोड़ा साउथ में जाइए तो यहाँ पे बघेल, बघेलखंड का पठार मिल जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। ओके, अब आते हैं हम लोग देखते हैं, ठीक है, ये सब के बारे में जान लिए हम लोग, ठीक है। अब आइए देखते हैं।
देखिए अरावली रेंज, आइए हम लोग देखिए करके डिटेल में देखते हैं। देखिए इसका जो विस्तार मैंने आपको जिस तरीके से बताया था, अरावली ऐसे खींच के बताया था, तो किसका विस्तार है? गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली तक इसका विस्तार है। यानी कहने का मतलब है कि ये गुजरात से दिल्ली तक इसका विस्तार है, ठीक है, अरावली रेंज का। ओके, ठीक है, इसका जो निर्माण है कब हुआ था? प्री कैम्ब्रियन काल में। देखिए इसका विस्तार है, आप याद कर लीजिएगा, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, ठीक है। विशेषता इसकी क्या है ये देखिए, देखिए अरावली के बारे में और भी बोले, ये सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है, यानी क्या है, ये सबसे पुरानी विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है, ठीक है। कहने को ये पर्वत श्रृंखला है, लेकिन अब ये ये रचनी हो चुकी हैं, ठीक है, यानी कहने का मतलब है ये अब अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है, ठीक है। किस पर्वत का उदाहरण है? अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। पूछ लिया जाता है एग्जाम में अवशिष्ट पर्वत के एग्जाम्पल कौन सा है, तो वो आप क्या बताएंगे? अरावली रेंज बताएंगे। इसकी सर्वोच्च चोटी अभी हमने बताया था कि गुरु शिखर है राजस्थान में, जो कि हमने अभी देखा था, ठीक है। देखिए मैप से देखने में यही फायदा रहता है कि आपको रटना नहीं पड़ता, सिर्फ आपको समझना ही पड़ता है, ठीक है। समझ गए कि भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है, विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है, ये अरावली की बात थी, ठीक है। अब आते हैं हम लोग देखते हैं मालवा का पठार। देखिए मालवा पठार हमने क्या बताया था, इसकी अवस्था थी, इसकी अवस्था हमने बताया था अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य बताया था ना कि ये हमारा, ये हमारा अरावली है, ये हमारा वृंद है, यहाँ पे मालवा पठार है, ठीक है, ओके, ध्यान में होगा आपको। इसके मध्य उच्च भूमि क्या है? नर्मदा नदी के उत्तर में स्थित मालवा के पठार के अधिकतर भागों का नाम। इसकी जो लंबाई है लगभग 530 किलोमीटर, चौड़ाई लगभग तीन सौ उनतीस किलोमीटर है। आप इसको बस ऐसे ही याद कर लीजिएगा, ठीक है, लेकिन बस अवस्थिति को आप ध्यान में रखिएगा। और इसकी सीमा निर्धारण की, देखिए आपको मैं वही बताऊंगी जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ओके। इसकी उत्तरी सीमा अरावली द्वारा और दक्षिणी सीमा विंध्य श्रेणी द्वारा, ठीक है, और पूर्वी सीमा बुंदेलखंड पठार द्वारा। वहाँ पर मैंने बता दिया, ठीक है, उत्तरी, उत्तरी नहीं, उत्तरी नहीं, थोड़ा सा पूर्व की तरफ आइए, ठीक है, पूर्व की तरफ बुंदेलखंड का पठार है, ठीक है। क्या है पूर्व की तरफ, जो मैंने आपको यहाँ बताया था कि जो बुंदेलखंड का जो पठार है, यहाँ पे मालवा है, मालवा जो मैं नॉर्थ बताया, नॉर्थ नहीं, यहाँ पे ईस्ट में ही हमारा क्या है, बुंदेलखंड का पठार है। और बुंदेलखंड के पठार के साउथ में क्या है, बघेलखंड का, बघेलखंड का पठार है, ठीक है, याद रखिएगा, ओके। अब आइए हम लोग देखते हैं क्या है, ये हो गया, ठीक है, बुंदेलखंड पठार द्वारा पूर्वी सीमा बनाती है। अब आइए हम लोग देखते हैं दंडकारण्य पठार। हमने बताया था इसका विस्तार कहाँ कहाँ पे है, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, ठीक है, क्या क्या है, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र। अब देखते हैं छोटा नागपुर का पठार। देखिए इसमें और भी छोटे छोटे पठार हैं, एक पठार है रांची का पठार है, और एक पठार है हजारीबाग का पठार है, और एक पठार है हमारा क्या है, कोडरमा पठार है, एक है बाह पठार है, ठीक है। इसमें और भी छोटे छोटे पठार है। इसके जो विशेष तत्व है क्या है, तीव्र स्कार्पों वाले ढाल होते हैं, क्या है, तीव्र स्कार्पों वाले ढाल होते हैं। इसको जो छोटे नागपुर का पठार बोलते हैं, इसका अन्य नाम क्या है, इसका अन्य नाम है भारत का रूर प्रदेश। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत का रूर प्रदेश कहाँ से है, तो ये इसको क्या बोलते हैं, छोटा नागपुर का पठार। क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहीं से हमारे कोयला मिलता है, कोयला, कोयला हमारा मिलता है, यहीं से हमारे कोयला मिलता है, जो कि हमारे 98% कोयला की जो हमारी पाया जाता है यहीं से पाया जाता है, छोटा नागपुर के पठार से ही पाया जाता है, यानी गोंडवाना लैंड से ही पाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। 98% कहाँ से पाया जाता है, 98% कोयला छोटा नागपुर के पठार के गोंडवाना लैंड से पाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब हम देखते हैं इसका विशेषता क्या है, मध्य पश्चिमी भाग पर पाटभूमि की अवस्थिति, दामोदर नदी द्वारा प्रवाहित। इसमें, इसमें जो बहती कौन सी नदी बहती है छोटा नागपुर में, ना दामोदर नदी। अब आइए हम लोग देखते हैं कोस्टल एरिया, जो कोस्टल पार्ट देखते हैं, तटीय भाग देखते हैं। देखिए कोस्टल एरिया जिसको बोलते हैं, जो आप जो तीनों ओर समुद्र से घिरा हुआ है, आप ये देख रहे हैं प्रायद्वीपीय भारतीय जो ट्रायंगल बना है, जो प्राय-, प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय भारत का जो दक्कन का पठार इसको कह सकते हैं, तो इसका जो हमारी आकृति होती है त्रिभुजाकार होती है, ट्रायंगल होती है। तो यहाँ से आप देख रहे हैं, एक मैं साफ पेज में बताती हूँ, देखिए इसकी क्या है, इसकी जो दक्कन का पठार हमारा ट्रायंगल है, क्या है ये, ट्रायंगल है, ठीक है, ट्रायंगल है। तो आप यहाँ से आप देख रहे हैं, यहाँ से हमारा अरब सागर है और यहाँ से हमारा हिंद सागर है, ठीक है, हिंद हिंद सागर या हिंद ओशन, यहाँ से हमारा है बे ऑफ बंगाल। यानी कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे तीनों ओर से पानी से घिरा हुआ है। तो जब कोई भी, कोई भी हमारा एरिया तीनों ओर से समुद्र से घिरा हुआ होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोस्टल एरियाज बोलते हैं, ठीक है। यानी कि भारत तीनों ओर से समुद्र से घिरा हुआ है, ठीक है। अब देखिए एक हमारा, देखिए गृह मंत्रालय भारत सरकार एवं केंद्रीय जल आयोग के अनुसार भारत की तटरेखा की कुल लंबाई कितनी है, 7516, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आप 7500 याद रखिएगा, लगभग इतनी है, ठीक है। अब आइए देखते हैं और भी इसके कुछ विशिष्ट तथ्य हैं। देखिए इसमें अगर एग्जाम में पूछें द्वीपों सहित तटरेखा की लंबाई कुल कितनी है, तो आप क्या बताएंगे, 7516 किलोमीटर है। द्वीप भी इसमें, ये जो आइलैंड है ये भी इसमें इंक्लूड है। अगर एग्जाम में पूछे केवल भूमि, मुख्य भूमि से लगे कुल तट की लंबाई कितनी है, उसमें आइलैंड नहीं शामिल है, तो आप क्या बताएंगे, 5400। क्या बताएंगे, 5400, ठीक है। देखिए 200 हमारा कहाँ बढ़ जाता है, दी अगर केवल द्वीप की पूछे तो दो हज़ार, 2000 लगभग द्वीप की है लंबाई, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब 2000 द्वीप की है और मुख्य भूमि कितनी 5000 लगभग है, तो टोटल कितना हो गया 7000 हमारा, 7500 किलोमीटर हो गया, ठीक है। अब देखिए, देखिए मैं आपको बता दे रही हूँ, ये देखिए भारत के हमारे, ये आप देखिए, ये आप देखिए कौन कौन से हमारे, एक मैं कहाँ गया डायग्राम, हाँ ये आप देखिए कहाँ कहाँ से आपको कोस्टल एरिया कौन कौन से आप काउंट करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे हमारा क्या है, क्या काउंट करेंगे आप, गुजरात। देखिए आपको कुछ भी याद नहीं करना है और एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछते हैं, ये पूछ लिया जाता है कि भारत में कितने कोस्टल एरियाज हैं, यानी कि कितने, अ, कितने तट राज्य हैं, कितने तटीय राज्य हैं। तो आप यहाँ से देख रहे हैं गुजरात है हमारा, ठीक है, गुजरात हो गया, और हमारा क्या हो जाएगा राज्य में, गुजरात हो गया। गुजरात, गुजरात के बाद क्या आता है, महाराष्ट्र आता है, फिर महाराष्ट्र के बाद क्या आता है, गोवा आता है, फिर गोवा के बाद क्या आता है, कर्नाटक आता है, कर्नाटक के बाद क्या आता है यहाँ पे केरला आता है, फिर केरला के बाद क्या आता है, तमिलनाडु आती है, ठीक है। तमिलनाडु के बाद क्या आती है, आंध्र प्रदेश आता है, फिर आंध्र प्रदेश की क्या बात आती है, उड़ीसा आती है, फिर उड़ीसा के बाद क्या आता है, वेस्ट बंगाल। देखिए आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आप बस अपना जो मैप है उसको उठाइए और एक तरह से पढ़ते चले जाइए, ठीक है। अब देखिए इन्हीं में से मैं आपको बता रही हूँ क्वेश्चन कैसे बनेंगे। ये पूछ लिया जाएगा कि भारत में कितने, अ, कितने कोस्टल स्टेट है, यानी कि कितने, अ, तटीय राज्य हैं, तो आपके कितने हो जाएंगे राज्य बताइए। तो आपके जो राज्य हो जाएंगे 9 राज्य हो जाएंगे, काउंट करिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9। और ये पूछ लिया जाएगा कौन सा ऐसा राज्य है जो, जो दोनों में शेयरिंग है, यानी जो तमिलनाडु है, अगर तमिलनाडु पूछेगा तो ये, ये हमारी, अ, पश्चिमी घाट में भी, अ, भी कोस्टल एरियाज है और पूर्वी घाट में अगर पूछा जाएगा तो ये भी हमारे इसमें भी कोस्टल एरियाज है। दोनों तरफ हमारे इसमें भी, यानी कि पश्चिमी घाट में कोस्टल एरियाज कितने हैं, 4 है, और पूर्वी घाट में अगर पूछ लिया जाए कोस्टल एरियाज कितने हैं तो इसमें भी हमारे 4 समझ में आया। अगर एग्जाम में आपसे ये पूछता है कि भारत में कित-, भारत में, में कितने राज्यों में कोस्टल एरियाज हैं, यानी, यानी कि तटीय राज्य हैं, तो आप क्या बताएंगे, 9। अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे कि पश्चिमी घाट में कितने कोस्टल राज्य हैं तो आप क्या बताएं, क्या बताएंगे, 5, यानी कि एक आप इसको भी इंक्लूड करेंगे तमिलनाडु का, ठीक है, तमिलनाडु का, ठीक है। अगर एग्जाम ये पूछ लिया जाए कि ये कौन सा ऐसा राज्य है जो पूर्वी घाट का भी कोस्टल एरिया है और जो पश्चिमी घाट का भी कोस्टल एरिया है? तो आप क्या बताएंगे? वो तमिलनाडु का, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन बनेंगे। अब आप देखिए, देखिए आप ये देखिए, सर्वाधिक, सर्वाधिक सबसे लंबी तटरेखा किसकी है? कोस्टल, कोस्टल लाइन, तो सबसे ज़्यादा लंबी कौन सी है? गुजरात की है। गुजरात की क्या है? हाईएस्ट है। और सबसे कम कौन सा है? तो सबसे कम किसकी है? लोएस्ट गोवा की। याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है, ओके। और क्या है? और हम देखेंगे कि इसके चार केंद्र शासित प्रदेश भी हैं, जो हमारे चार केंद्र शासित प्रदेश भी हैं जो हमारे कोस्टल एरियाज में हैं, वो कौन कौन से हैं? यहाँ पे देखिए दादरा, दादरा और नागर हवेली तथा दमन और दीव है, ठीक है, दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव हो गया। और एक हमारे यहाँ पे हमारा क्या हो गया? लक्षद्वीप हो गया। और, और देखिए पुडुचेरी, अभी मैं आपको बताऊंगी कि पुडुचेरी कितने स्टेट में फैला हुआ है, ठीक है। एक हमारा क्या हो गया? पुडुचेरी हो गया। और एक हमारा क्या हो गया? इस साइड हमारा क्या है? अंडमान एवं निकोबार, क्या है? अंडमान एवं निकोबार, ठीक, अंडमान निकोबार हो गया, लक्षद्वीप हो गया, यहाँ पे दमन एवं दीव, दादरा नगर हवेली हो गया, और एक हमारा पुडुचेरी हो गया। चार स्टेट है, वो चार यूनियन टेरिटरी है और नौ स्टेट हैं, ये टोटल भारतीय तटरेखा बनाते हैं, ठीक है, ओके। अब मैं आपसे समझ गया, अब आपको बता रही हूँ। देखिए, देखिए जब ये देखिए कितना पूछा गया है और ये ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। पहले आप देखिए इसकी तटीय सीमा मैंने आपको बताया था, पूर्व में बंगाल की खाड़ी है, पश्चिम में अरब सागर है, दक्षिण में हिंद महासागर है। और इसका भारतीय तटरेखा का जो विस्तार है नौ राज्य और चार केंद्र शासित प्रदेश। अब आप बताइए, आपके, आपको राज्य याद करने पड़ेंगे? नहीं, आपने मैप के थ्रू समझ लिया है। क्या आएगा? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, ठीक है। केरल दोनों में, ओ, तम, तमिलनाडु दोनों में कॉमन है, ठीक है। और चार केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से हो गए? दादरा और नागर हवेली तथा दमन और दीव, लक्षद्वीप, पुदुचेरी, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। और, और याद रखिए, और क्या बताया था मैंने? और बताया था सब सर्वाधिक लंबी तटरेखा कौन सी है? कौन सी है? गुजरात है। और सर्वाधिक छोटी तटरेखा कौन सी है? राज्यों में गोवा और ऐसे पुदुचेरी, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। देखिए कितना आसान हो गया, मैंने आपको मैप के थ्रू याद करवा दिया, ठीक है। अब आइए हम लोग देखते हैं प्रमुख बंदरगाह। प्रमुख बंदरगाह देखिए इसको भी मैं आपको एक बार ऐसे देख लीजिए, फिर मैं आपको इसकी स्थिति बता दूंगी, ठीक है। देखिए मुंबई, मुंबई, मुंबई बंदरगाह कहाँ पे है? महाराष्ट्र में ही है। दीनदयाल कहाँ है? गुजरात में है। मोरमुगाओ कहाँ है? गोवा में है। जवाहरलाल नेहरू ये भी कहाँ है? महाराष्ट्र में। कोचीन कहाँ है? है कोचीन बंदरगाह कहाँ है? केरल में। न्यू मंगलोर कहाँ है? कर्नाटक में। अब इसी तरीके से हम देखते हैं पूर्वी, पूर्वी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह। देखिए बंदरगाह से क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में है। विशाखापत्तनम बंदरगाह कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। पारादीप कई बार पूछा गया है, कहाँ पे? उड़ीसा में है। काम, कामराजार एवं बीओ चिदम्बरनार कहाँ है? ये तमिलनाडु में, ठीक है। आइए मैं आपको एक एक करके दिखाती हूँ, ठीक है। देखिए यही मैं लूँगी डायग्राम। देखिए पूर्वी के और पश्चिमी के दोनों के हमको एक एक करके बताना है, ठीक है। देखिए जो हमें अभी पूछा गया था मुंबई में, मुंबई में यहाँ पे हमारा मुंबई जो बंदरगाह ये महाराष्ट्र के एरिया है, ये महाराष्ट्र का हमारा एरिया हो गया, ठीक है। ये जो हमारा एरिया है ये महाराष्ट्र आपको पता है, तो यहाँ पे कौन सा है? मुंबई भी, मुंबई बंदरगाह है। और कौन सा यहाँ पे है? जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह है, ठीक है। कोचीन, यहाँ पे हमारा कौन सा है? केरल में कोचीन, कोचीन बंदरगाह है, ठीक है। कर्नाटक में कौन सी है? न्यू मंगलोर कर्नाटक में है, ठीक है, न्यू मंगलोर कर्नाटक में है, ठीक है। और मरमु गोवा, यहाँ पे गोवा है, गोवा में कौन से? मोर मुगाओ, ये क्या है? गोवा में है। वही अगर हम पूर्वी की बात करें, वही अगर हम पूर्वी की बात करें तो पूर्वी तट पर कहाँ है? विशाखा, आंध्र प्रदेश में कौन सी है? विशाखापट्टनम है।
बंदरगाह। फिर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यहाँ पे पश्चिम बंगाल में, वेस्ट बंगाल में श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह है। उड़ीसा, उड़ीसा इसके बीच में उड़ीसा है हमारा, उड़ीसा में कौन सी है? पारादीप है। उड़ीसा में कौन सी हमारी? उड़ीसा में आप याद रखिए उड़ीसा में हमारी पारादीप है। और वेस्ट बंगाल में कौन सी थी? श्यामा प्रसाद, श्यामा प्रसाद। और आंध्र प्रदेश में कौन सी थी? विशाखापट्टनम, ठीक है। विशाखापट्टनम नहीं, विशाखापत्तनम, शायद मैं उस समय से यही पढ़ रही हूँ तो ठीक है ना, थोड़ा सा हाँ, क्या है इधर हो गया, तो विशाखापत्तनम क्या है? विशाखापत्तनम याद रखिएगा, ठीक है। और, और कौन सा था? काम, आ, कामराजार एवं बीओ चिदम्बरम कहाँ है? तमिलनाडु में। देखिए आपको अगर अवस्थिति याद है तो बहुत आसान रहेगी चीज़ों को समझने में, ठीक है, ओके। अब आइए, अब आइए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। देखिए ये सब हम लोग देखिए इससे क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे भारत के तट, भारत के तट कौन कौन से हैं, ठीक है। देखिए एक भारत के तटीय मैदान पर भू आकृति आधार पर तीन भागों में वर्गीकरण किया गया है। कौन कौन से? गुजरात या काठियावाड़ तटीय मैदान। अब मैंने आपको इतनी बार मैप का रिवीजन करा दिया है तो अब आपको अपने ध्यान में तो रख ही लिए होंगे क्योंकि कि गुजरात कहाँ पे है। गुजरात बोलते हैं या गुजरात को बोलते हैं काठियावाड़ तटीय मैदान। फिर हम क्या बोलते हैं? पश्चिमी मैदान तट मैदान, पश्चिमी तटीय मैदान बोलते हैं, ठीक है। फिर हम क्या बोलते हैं? पूर्वी तटीय मैदान। देखिए एग्जाम में एक बार क्वेश्चन बना था कि उत्तरी सरकार तट से कोरोमंडल तक का विस्तार है तो उसको क्या बोलते हैं? तो पूर्वी तटीय मैदान। क्या है? पूर्वी तटीय मैदान है, ठीक है। जो पश्चिम उत्तरी सरकार से कोरोमंडल तक जो विस्तृत है उसको पूर्वी तटीय मैदान बोलते हैं। पश्चिमी क्या बोलते हैं? कोंकण तट से मालाबार तट तक विस्तृत है, इसको पश्चिमी तटीय मैदान कहते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगी कि कोंकण तट क्या आते हैं, ठीक है, ओके। जो गुजरात या काठियावाड़ तटीय मैदान है ये गुजरात तथा दादरा और नगर हवेली तथा दमन दीव तटीय भागों में विस्तृत है, ठीक है। अभी मैं आपको स्थिति दिखा दूंगी, ठीक है, ओके। अब आइए नेक्स्ट क्या है? पश्चिमी तटीय मैदान। देखिए क्या है, पश्चिमी तटीय मैदान भारत के पश्चिमी घाट और अरब सागर के मध्य उत्तर कोंकण तट से दक्षिण मालाबार तट दिशा में विस्तृत एक संकीर्ण मैदान है, ठीक है। क्या है जो ये मैदान है ये एक संकीर्ण मैदान है, आप ऐसे ध्यान रखिएगा। देखिए एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक के बीच में होता है और कनारा तट कहाँ कहाँ से बीच में होता है और मालाबार तट कहाँ कहाँ से बीच में होते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कोंकण तट। कोंकण तट कहाँ से? दमन से गोवा, दमन से गोवा के बीच में भी मैं आपको उसमें से दिखाऊंगी, ठीक है। कनारा तट क्या है? गोवा से मंगलुरु के बीच में कनारा तट होते हैं। मालाबार तट कौन से होते हैं? मंगलुरु एवं कन्याकुमारी के बीच में मालाबार तट होते हैं, ठीक है। ओके, मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ, ठीक है। ये देखिए मैप, ये देखिए इसी से मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए अगर हम बात करें गुजरात या काठियावाड़ तटीय मैदान की, तो ये हमारा कहाँ से, गुजरात से हमारे कहाँ से तक है, गुजरात तथा दादरा और नगर हवेली तथा दमन दीव भागों में इतना भी इसको क्या बोलते हैं, ये एरिया को गुजरात या काठियावाड़ तटीय भाग, ठीक है। अब हम कोंकण तट, यहाँ से अगर हम यहाँ तक की बात करें इसको हम बोलते हैं पश्चिमी मैदान भाग। क्या बोलते हैं? वेस्टर्न कोस्टल प्लेन। क्या बोलते हैं? वेस्टर्न कोस्टल प्लेन, यानी कि पश्चिमी तटीय मैदान। अभी हमने आपको बताया था। यहाँ से यहाँ तक के जो भाग को हम लोग क्या बोलते हैं, यानी कि उत्तरी सरकार से कोरोमंडल, यहाँ क्या बोलते हैं तमिलनाडु में कोरोमंडल तट, यहाँ क्या बोलते हैं माला मालाबार तट, ठीक है। जो कोरोमंडल के बीच में जो इतना विस्तृत होती है उसको बोलते हैं पूर्वी तटीय मैदान। यानी कहने का मतलब है कि यहाँ से यहाँ तक पश्चिमी तटीय मैदान है, यहाँ से यहाँ तक ईस्टर्न, ईस्टर्न तटीय मैदान है, यहाँ पे हमारा काठियावाड़ गुजरात है, ठीक है। अब इसी में हमने अभी क्या बताया था, कि कोंकण तट कहाँ से है, तो कोंकण तट जो दमन और दीव से गोवा तक के बीच, यहाँ पे गोवा है, गोवा तक के बीच को क्या बोलते हैं हम लोग, कोंकण, याद रखिएगा कोंकण, कोंकण, कोंकण गोवा तक। फिर फिर हमारा कनारा तट बोलते हैं गोवा से मंगलुरु के बीच, मंगलुरु कहाँ, कर्नाटक तक, तो गोवा से मंगलुरु तक के बीच को बोलते हैं कनारा तट, क्या बोलते हैं, कनारा तट, ठीक है। देखिए दो तीन बार आप मैप के थ्रू आप देख लेंगे तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। मालाबार तट किसको बोलते हैं, मंगलुरु से कन्याकुमारी तक, मंगलुरु से कन्याकुमारी तक क्या बोलते हैं इसको, मालाबार तट, मालाबार तट। देखिए अब आपको आपको समझ में आ गया होगा। देखिए एक बार रिवाइज करें, कोंकण तट किसको बोलते हैं, देखिए कुछ भी आपको रटना नहीं है, सिर्फ आप डायग्राम के थ्रू देखिए। जो कोंकण तट है दमन से गोवा के बीच में, और जो कनारा तट है दमन बोल दो, या कभी आपको गुजरात आ जाए तो गुजरात से गोवा के बीच में भी आप ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है, ओके। और कोंकण तट क्या है, यानी कनारा तट कौन सा है, गोवा से मंगलुरु के बीच में, मालाबार तट कौन सा है, मंगलुरु एवं कन्याकुमारी के बीच में, ठीक है, ओके। अब आइए नेक्स्ट मैं पढ़ाती हूँ पूर्वी तटीय मैदान, ठीक है, पूर्वी तटीय मैदान। देखिए इसमें क्या है, देखिए पूर्वी घाट और बंगाल की खाड़ी के मध्य उत्तर उत्तरी सरकार से दक्षिण दिशा यानी कोरोमंडल तट में लंबवत विस्तृत समतल क्षेत्र को पूर्वी तटीय मैदान कहते हैं। मैंने अभी आपको बताया था कि ये हमारा है एरिया, तो ये एरिया से यहाँ तक क्या बोलते हैं, ये पूर्वी तटीय मैदान बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, ओके। यहीं पे मैंने बताया था कि कोरोमंडल पाया जाता है, यहाँ पे मालाबार तट पाया जाता है, ठीक है, ओके। अब आइए हम लोग देखते हैं उत्तरी सरकार तट। ये उत्तरी सरकार तट होते हैं। जब मैं आपको नदियाँ पढ़ाऊंगी तो उसमें और अच्छे से बताऊंगी। महानदी एवं कृष्णा नदियों के बीच का जो मैदान होता है उसको बोलते हैं उत्तरी सरकार तट। यानी कि क्या है, जैसे ये हमारा, आपको यहीं बता दे रही हूँ, ये हमारा एरिया, ये हमारा ये पूर्वी तट है, तो यहीं पे हमारा महानदी और कृष्णा नदियों की, हम यहाँ पे, यहाँ पे हमारा महानदी है, यहाँ पे कृष्णा, यहाँ पे जो आती हैं उसको बोलते हैं उत्तर एरिया को उत्तरी सरकार तट बोलते हैं, ठीक है। कोरोमंडल तट क्या है, कोरोमंडल क्या है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में क्या है, कोरोमंडल तट, ठीक है। क्या है, फाल्स डीबी बिंदु से कन्याकुमारी के बीच में जो होती है, अब इतना इतना ध्यान रखिए, आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु के बीच जो है उसको बोलते हैं कोरोमंडल तट, ठीक है। अब आइए देखते हैं डेल्टा। देखिए मैंने बताया था को, कुछ भी न, कोई भी नदी एस्चुरी बनाएगी और कुछ नदी बनाएगी डेल्टा बनाएगी। देखिए जो नदी हमारी, जो नदी हमारी ईस्ट की तरफ यानी कि पूर्व की तरफ अपना जल गिराएगी वो मोस्टली हमारी डेल्टा ही बनाती है। वेस्ट से यानी कि पश्चिम से निकल करके, पश्चिम से उसके ओरिजिन से वो अपनी जल का जो बहाव है कहाँ गिराएगी, ईस्ट में। देखिए मैंने आपको बताया था, मैंने आपको बताया था देखिए मैंने आपको बताया था कि नदी अपना पानी वहीं गिराएगी जहां ढलान होगा। यानी कहने का मतलब ये हमने आपको बताया था कि जो हमारा पश्चिमी है, जो पश्चिमी एरियाज है, जो पश्चिमी तट है वो ज़्यादा ज़्यादा ऊंचा है किससे, पूर्वी तट से, ठीक है, पूर्वी तट से वो ज़्यादा ऊंचा है। तो जो यहाँ की नदियाँ होंगी तो नदियाँ अपना जल इसी पे बना गिराएंगी, बे ऑफ बंगाल में ही अपना जल गिराएंगी। तो क्या होता है, जैसे नदियाँ यहाँ पे आती है तो यहाँ पे धीरे धीरे हो जाती हैं, फिर धीरे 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 यहाँ पे डेल्टा बना लेती हैं, ठीक है, डेल्टा डेल्टा बना लेती हैं। तो आप वो जानिए कि डेल्टा वही बनाती हैं जिन जो नदी हमारी क्या है, मोस्टली हमारी बे ऑफ बंगाल में जो गिरती है वो डेल्टा बनाती है, ठीक है। यानी कि जो उनका पानी होता है पहले तो तेजी से आता है, फिर धीरे धीरे उनका जो वेग होता है, पानी की स्पीड होता है कम हो जाती है, तो यहाँ पे ईंट कंकड़ और सबका जमा हो। तो आप ये याद रखिए, जो नदी हमारी, जो नदी अपना जल पहले तो बहुत वेग से गिराती है, जो नदी अपना जल पहले तो बहुत वेग से जाती है, लेकिन जब उनका धीरे धीरे आते आते धीरे धीरे उनका स्पीड कम हो जाती है तो वो अपने साथ क्या लाती है, नदी हमने बताया था नदी अपने साथ बहुत सारे बालू और छोटे छोटे कंकड़ पत्थर लाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जमाव कर देते हैं, फिर यहाँ पे डेल्टा नुमा आकृति बन जाती है, ठीक है। वही जो नदी हमारी, जो हमारी वेस्ट की तरफ हमारी जो गिरती है बहुत तेजी से गिरती है, जो उनका जैसे नर्मदा ताप्ती है ये बहुत तेजी से अपनी भ्रंश घाटी में गिरती है, तो ये हमारी एस्चुरी बनाती है, ठीक है। मैं अभी आपको बताऊंगी एस्चुरी कैसे बनती है और डेल्टा कैसे बनती है, ठीक है। लेकिन अभी मोटा मोटा जान लीजिए, डेल्टा हमारी नदी, डेल्टा, डेल्टा वही नदी बनाती है जो हमारी बे ऑफ बंगाल में अपना जल गिराती है, ठीक है, ऐसे याद रखिए। तो महानदी बन, नहा, महानदी है और है कौन सी है, गोदावरी नदी है, कृष्णा है, कावेरी है। ये सब की ओरिजिन तो पश्चिम से, पश्चिम से पूर्व की ओर होती है, क्योंकि पूर्व की ओर ढलान है, ठीक है, ऐसे मान लीजिए आप, ठीक है, ओके। अब आइए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारत की जलीय सीमा। देखिए भारत की जलीय सीमा क्या है। देखिए मैं आप सोच रही हूँ थोड़ा ही बचा है, मैं आज आप लोगों को ये चैप्टर तो कंप्लीट ही कर दे रही हूँ कि भारत भौतिक विभाजन, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा मेरा लेक्चर, ठीक है। देखिए आप लोग बताइएगा क्या मेरा लेक्चर बड़ा सही है या मैं जो छोटे छोटे बना रही हूँ वो सही है, क्योंकि मैं चाह रही हूँ एग्जाम आपका नज़दीक है तो मैं आपको जल्दी जल्दी सारे टॉपिक क्लियर कर दूँ, ठीक है, क्योंकि नहीं तो क्या हो जाए कि क्योंकि आपको ताकि रिवीजन का भी टाइम मिल जाए, ठीक है। तो जैसा हो आप जरूर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि मैं बड़े लेक्चर बनाऊँ या छोटे लेक्चर बनाऊँ, ठीक है। देखिए क्या है, भारत की जलीय सीमा, भारत की जलीय सीमा हमने आपको बता अभी देखा था कि जलीय सीमा हमारा कितना है, पूरा मिला करके सात हज़ार पाँच सौ, सात हज़ार पाँच सौ लगभग है, आप इतना याद रखिएगा। भारत के पश्चिम में अरब सागर और पूर्व में बंगाल की खाड़ी के साथ लगभग इतनी लंबी विशाल तटरेखा जो कि अभी हमने पहले देख लिया है। अब हम देखेंगे भारत के महत्वपूर्ण चैनल। देखिए चैनल से क्वेश्चन बनते हैं, चैनल से क्वेश्चन बनते हैं, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है, चैनल के क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है, ओके। देखिए मैं आपको एक एक करके बता दे रही हूँ, पहले मैं आपको डायग्राम के थ्रू बना बता देती हूँ, फिर मैं आपको एक एक करके एक्सप्लेन कर दूंगी। देखिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी किन किन के बीच में है? देखिए मन्नार की खाड़ी यहाँ है, तो यहाँ पे कौन सा है हमारा, तमिलनाडु है, और यहाँ पे नीचे कौन सा है, श्रीलंका है। तो आप मन्नार की खाड़ी कहाँ पाएंगे, तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच कौन सी खाड़ी, मन्नार की खाड़ी। देखिए आपको कुछ भी रटना नहीं है, ठीक है, मैं बार बार बोल रही हूँ, आपको कुछ भी रटना नहीं है, ठीक है, आप ध्यान में रखिएगा इनको, ठीक है। देखिए अब हम आते हैं, देखते हैं नाइन डिग्री चैनल। क्या देखते हैं, एक नाइन डिग्री चैनल इंपॉर्टेंट है, एक हम देखते हैं नाइन डिग्री चैनल और एक हम देखते हैं एट डिग्री चैनल, एक हम देखते हैं एट डिग्री चैनल और एक देखेंगे हम दस डिग्री चैनल। देखिए ठीक है, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए जो दस डिग्री चैनल है, वो जो दस डिग्री चैनल है ये जो हमारा पाया जाता है, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि अंडमान है, यहाँ पे हमारे अंडमान है, तो एग्जाम में पूछ लिया जाता, पूछ लिया जाता है दस डिग्री चैनल किन के बीच में है। आप इतना रख, याद रखिए कि अंडमान और निकोबार के बीच में जो चैनल है उनको उस, उसका नाम है क्या है, दस डिग्री चैनल, ठीक है। और कभी कभी एग्जाम में थोड़ा सा और डीप में पूछ लिया जाता है, तो जो क्या पूछते हैं हमारे, जो इसके अंडमान के पार्ट, जो अंडमान के लिटिल अंडमान है, कौन से अंडमान है, जो हमारा लिटिल अंडमान है, क्या है, लिटिल अंडमान है, और जो हमारे निकोबार में भी हमारा जो कार निकोबार के बीच में जो है चैनल, उसको क्या बोलते हैं, टेन डिग्री चैनल। देखिए कभी कभी एग्जाम में क्या पूछ लिया जाता है, टेन डिग्री चैनल कहाँ पे, तो आप बस मोटा याद रखिए कि, आ, कि यहाँ पे अंडमान और निकोबार के बीच में क्या है, टेन डिग्री चैनल। लेकिन अगर थोड़ा डीप में पूछे तो क्या बताएंगे, लिटिल अंडमान, लिटिल अंडमान और कार और, और कार निकोबार के बीच में जो चैनल उसको बोलते हैं टेन डिग्री चैनल, ठीक है, ओके। अब आइए मैं आपको एक और बताती हूँ, क्या है, नाइन डिग्री चैनल। जो नाइन डिग्री चैनल है हमारा क्या है, ये हमारा लक्षद्वीप है, ठीक है, नाइन डिग्री चैनल है यहाँ पे है, ठीक है, टेन डिग्री नाइन डिग्री हमारा क्या है, लक्षद्वीप, लक्षद्वीप, ये लक्षद्वीप है, ठीक है, लक्षद्वीप और मिनिकाय के बीच में, लक्षद्वीप और मिनिकाय के बीच में जो चैनल है उसको बोलते हैं हम लोग nine degree channel. Eight degree channel किसको बोलते हैं हम, एट डिग्री चैनल किसको बोलते हैं हम लोग, बताइए, जो मिनिकाय, मिनिकाय और मालदीव के बीच में, एट डिग्री चैनल कैसे याद रखिए, मिनिकाय, मिनिकाय और यहाँ मिनिकाय है, मिनिकाय और मालदीव के बीच में जो चैनल है उसको क्या बोलते हैं, एट डिग्री चैनल, ठीक है, ऐसे याद रखिएगा। और क्या बोलना है, पाक स्ट्रेट। देखिए पाक स्ट्रेट नाम से आप पाकिस्तान मत लगा दीजिएगा, पाक स्ट्रेट हमारे कहाँ है, तमिलनाडु, कहाँ है, तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में, यानी कहने का मतलब भारत और श्रीलंका के बीच जो स्ट्रेट है उसको क्या बोलते हैं, स्ट्रेट है, तो कौन सा है, है पाक स्ट्रेट है वो, यानी कि पाक जल, जल डमरू मध्य स्ट्रेट है, ठीक है, ओके।
और देखिए, देखिए एक डक्कन पैसेज है, डक्कन पैसेज भी हमारे अंडमान निकोबार में ही है। तो डक्कन पैसेज हमारा क्या है, देखिए अंडमान निकोबार के कई पार्ट्स हैं। एक हमारा क्या है, एक हमारा साउथ अंडमान है, तो साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान, यानी कि साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के जो बीच में जो पैसेज है, साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान, लिटिल अंडमान यानी लघु अंडमान के जो बीच में पैसेज है उसको क्या बोलते हैं, डक्कन पैसेज, ठीक है, याद रखिएगा। अब आइए हम लोग एक एक करके डिटेल में देख लेते हैं, ठीक है। देखिए देखिए कोको द्वीप हमारा क्या है, उत्तरी अंडमान के मध्य कोको चैनल पे, ठीक है, उत्तरी अंडमान के मध्य कोको चैनल पे, ठीक है। देखिए जो तमिलनाडु है, तमिलनाडु जो मन्नार की खाड़ी कहाँ पे है, तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य। नाइन डिग्री चैनल क्या बताया था मैंने, लक्षद्वीप और मिनिकाय के मध्य। एट डिग्री क्या बताया था, एट डिग्री क्या बताया था हम बताइए, मालदीव और मिनिकाय के मध्य जो चैनल है वो हमारा एट डिग्री चैनल है, ठीक है, ठीक है। ग्रेट चैनल क्या है, और देखिए ग्रेट चैनल क्या है, सुमात्रा, इंडोनेशिया और ग्रेट निकोबार के जो मध्य है उसको बोलते हैं ग्रेट चैनल। क्या बोलते हैं, ग्रेट चैनल। सुमात्रा यानी निकोबार और यहाँ पे सुमात्रा है, दोनों को जो मध्य है चैनल है उसको क्या बोलते हैं, ग्रेट चैनल, ठीक है। पाक स्ट्रेट क्या है, देखिए पाक स्ट्रेट तमिलनाडु यानी कि भारत का जो तमिलनाडु स्टेट है और श्रीलंका के जो मध्य है, कई बार पूछा गया पाक स्ट्रेट किसके बीच है, लोग पाकिस्तान लगा देते नहीं, इसको बोलते हैं पाक स्ट्रेट को क्या बोलते हैं, तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य जो स्टेट है उसको बोलते हैं पाक स्ट्रेट। दस डिग्री चैनल किसको बोलते हैं या टेन डिग्री चैनल किसको बोलते हैं, लघु अंडमान और कार निकोबार के जो मध्य है उसको दस डिग्री चैनल बोलते हैं। डक्कन पैसेज किसको बोलते हैं, लघु अंडमान व दक्षिण अंडमान के बीच जो पैसेज है उसको बोलते हैं डक्कन पैसेज। कोकोद्वीप उत्तरी कोकोद्वीप कहाँ है, कोको चैनल कहाँ है, कोकोद्वीप जो म्यांमार में है यानी कि ऊपर, और उत्तरी अंडमान के जो जैसे ये यहाँ पे हमारा उत्तरी अंडमान है तो उत्तरी अंडमान और कोकोद्वीप जो मध्य चैनल है उसको बोलते हैं कोको चैनल, कोको चैनल, ठीक है, इसमें म्यांमार का अधिकार है, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखते हैं कुछ द्वीप है इसकी अवस्थिति है, कुछ द्वीप है इसकी अवस्थिति है, देखते हैं क्या है। वयंत सयोधर ये कच्छ की खाड़ी में, वयंत सयोधर कच्छ की खाड़ी में है। पीरम कहाँ है, खंबात की खाड़ी है। द्वारका कहाँ है, याद रखिए द्वारका कहाँ है, अरब सागर तट पर। दीव कहाँ है, काठियावाड़ तट, जो कि अभी हमने डिस्कस किया था, दीव कहाँ है, काठियावाड़ तट, ठीक है। अब आइए हम देखते हैं भारत की जलीय सीमा, ठीक है, देख रहे हैं आप भारत की जलीय सीमा। देखिए इससे हमारे क्वेश्चन बन जाते हैं कि भारत के, के जल क्षेत्र प्रादेशिक जल किसको कह, कितने नॉटिकल मील को प्रादेशिक जल कहा जाता है और कितने कितने नॉटिकल मील को संलग्न क्षेत्र कहते हैं, ये सब क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। देखिए क्या है भारत की जो जलीय सीमा है हमारी, देखिए हमारा क्या है, देखिए ये जो आप देख रहे हैं ये मैं आपको यहीं पर बता दे रही हूँ, ये, ठीक है, यहाँ तो हमारा यह ये तक ये तो हमारा वो हुआ प्रायद्वीपीय भारत। यहाँ से आप देख रहे हैं इतने से आप नापिए, इतने से अगर आपका बारह मीट बारह नॉटिकल मील तक जो जगह होगी, बारह नॉटिकल मील जगह होगी, उसको बोलेंगे प्रादेशिक जल क्षेत्र। क्या बोलेंगे, प्रादेशिक जल क्षेत्र। अगर अब वही हमारी सीमा आधार रेखा, ये हमारी आधार रेखा है, ठीक है, आधार रेखा से जो चौबीस नॉटिकल मील की जो दूरी होगी उसको हम लोग बोलेंगे प्रादेशिक, ये वो, वो प्रादेशिक नहीं, प्रादेशिक तो बारह नॉटिकल मील को बोलते हैं, इसको चौबीस को बोलेंगे संलग्न क्षेत्र या समीपस्थ मंडल। देखिए इसमें हम लोग क्या कर सकेंगे, इसमें हम कोई कुछ भी आ रहा है तो सीमा शुल्क ले, ले लेंगे, इसकी स्वच्छता रखेंगे, ठीक है, ये सब हम लोग रखेंगे, ठीक है। और हम क्या रखेंगे, लेकिन जो हमारे बारह बारह नॉटिकल मील तक है, यहाँ तक हम लोग क्या करेंगे, सभी जो भी यहाँ पे मछलियाँ पाई जाती हैं या कुछ भी पाया जाता है, हम सभी संसाधनों का दोहन करेंगे। लेकिन अगर हम बात करें अनन्य आर्थिक क्षेत्र की, तो हमारे यहाँ से आधार से 200 नॉटिकल मील तक क्या बोलते हैं उसको, अनन्य आर्थिक क्षेत्र में। देखिए इसमें क्या किया जाता है, इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, प्राकृतिक संसाधनों की खोज कर सकते हैं, प्राकृतिक संसाधनों की खोज कर सकते हैं, इसका दोहन कर सकते हैं, इसका संरक्षण कर सकते हैं, इससे मतलब कुछ भी हम कर सकते हैं 200 नॉटिकल मील तक, ठीक है। तो इतना ही हमारा सबका अधिकार होता है, ठीक है। ओके, अब आइए देखते हैं हम लोग आधार रेखा किसे कहते हैं। देखिए आधार रेखा क्या है, अंतर सागर से, अंतर स्थल से, अंदर स्थल से सागर की ओर निकले भागों को मिलाने वाली सीधी रेखा को आधार रेखा कहते हैं, ठीक है। आधार रेखा किसको कहते हैं, अभी हमने बताया है कि ये यहाँ से, यहाँ से अंतर स्थल से सागर की ओर निकले भागों को मिलाने वाली रेखा क्या बोलते हैं, आधार रेखा। ये आधार रेखा कुछ भी हमने मान लिया कि यहाँ से हम लोग, यहाँ से हमने मानक मान लिया कि यहाँ से हम लोग नापेंगे आधार रेखा, ठीक है, वो कुछ भी हो सकती है। किसी भी देश के प्रादेशिक जल क्षेत्र को क्षेत्रीय सागर कहा जाता है। क्षेत्रीय सागर की दूरी आधार रेखा से सागर की ओर नापी जाती है। किससे, आधार रेखा से, आधार रेखा से सागर की ओर नापी जाती है, जो कि अभी हमने आपको दिखाया है। अब हम देखते हैं आंतरिक जल किसे कहते हैं। स्थलीय भाग एवं आधार रेखा के मध्य सागरीय जल को आंतरिक जल कहते हैं। क्या कहते हैं आंतरिक जल को? स्थलीय भाग। देखिए क्या देखा हमने, स्थलीय भाग एवं आधार रेखा के मध्य सागरीय जल को आंतरिक जल कहते हैं। देखिए अब हम देखेंगे भारत के जल क्षेत्र, जो कि अभी हमने पहले डिस्कस किया था, हमने बताया था प्रादेशिक जल क्षेत्र उन्हें कहते हैं जिसमें हम क्या कर सकें, सभी प्रकार के संसाधनों का दोहन का पूर्ण अधिकार रहता है। इस पर आधार रेखा से बारह नॉटिकल मील का जो क्षेत्र होता है उसको हम क्या बोलेंगे, प्रादेशिक जल क्षेत्र। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है, और इसमें क्या क्या किया जाता है, किस चीज़ का अधिकार होता है, ये भी पूछ लिया जाता है। तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देखेंगे संलग्न क्षेत्र या समीपस्थ मंडल, यानी आधार रेखा से चौबीस नॉटिकल मील के जो मध्य स्थित है उसको हम बोलते हैं संलग्न क्षेत्र। इसमें अप्रवासन कानून, सीमा शुल्क, पर्यावरणीय स्वच्छता, राजकोषीय अधिकार से संबंधित कानून का लागू होना दर्शाता है, ठीक है। ये क्या बोलते हैं, संलग्न क्षेत्र। अब हम आएंगे अनन्य आर्थिक क्षेत्र या आधार रेखा से 200 नॉटिकल मील के मध्य है। इसका क्या है, प्राकृतिक संसाधनों की खोज करना, दोहन, संरक्षण, प्रबंधन आदि का अधिकार है, ठीक है। और क्या इसमें अधिकार है, कृत्रिम द्वीपों, प्रतिष्ठानों एवं संरचनाओं की स्थापना करना तथा समुद्री पर्यावरण की सुरक्षा एवं संरक्षण के संबंध में अंतर्राष्ट्रीय कानून में प्रदान की गई अधिकारिता है। ये सब हमारे किसमें आते हैं, अनन्य आर्थिक जोन में। आप इतना ध्यान रखिएगा, अनन्य आर्थिक जोन का जो हमारा है ये दो सौ नॉटिकल मील के मध्य इसका विस्तार है, ठीक है। यहाँ तक होती है। इसमें क्या है, प्राकृतिक संसाधनों की खोज आदि हम सब कर सकते हैं। अब हम देखेंगे भारत के समुद्र तटीय राज्य या केंद्र शासित तट की लंबाई, ठीक है, इसकी हम देखेंगे सबसे लंबा हमारा कौन सा है। वैसे हमने राज्यों में देख लिया था गुजरात है, लेकिन अगर हम बात करें केंद्र शासित प्रदेशों में तो अगर क्वेश्चन आ जाए तो आप क्या लगाएंगे, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, आप ऐसे याद रखिएगा। इसकी किलोमीटर लंबाई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको मोटा मोटा ध्यान रखना है कि उन्नीस सौ बारह सौ ऐसे आता है। फिर इसके बाद आपको देखिए कभी कभी क्या होता है, गुजरात ना दे करके आपको यहाँ से स्टार्ट कर देता है, गुजरात ना दे करके आपको दे देते हैं आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, उड़ीसा, कुछ ऐसे दे देते हैं। तो आप क्या करेंगे, आप एक लाइन से आप थोड़ा सा देख लीजिएगा। सबसे पहले हमारा क्या आएगा बड़ा, ये अंडमान निकोबार आ जाएगा, अंडमान निकोबार आ, अंडमान निकोबार आ जाएगा। फिर क्या आ जाएगा राज्यों में, गुजरात आएंगे, ठीक है, गुजरात। फिर इसके बाद क्या आ जाएगा, आंध्र प्रदेश आ जाएगा। फिर इसके बाद क्या आ जाएगा, तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद क्या आ जाएगा, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद क्या आ जाएगा, केरला। आप सिर्फ चार पांच याद कर लेंगे, इससे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे, लेकिन आप एक बार थोड़ा पूरा देख लीजिएगा, ठीक है।
पहले क्या आया, आप यही याद कर लीजिए, इसलिए मैं कई बार आपको रिपीट करा दे रही हूँ। अंडमान निकोबार द्वीप, फिर इसके बाद गुजरात आता है, फिर आंध्र प्रदेश, फिर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरला, केरला के बाद हमारा उड़ीसा, उड़ीसा के बाद हमारा कर्नाटका, कर्नाटका के बाद हमारा पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल, फिर इसके बाद लक्षद्वीप, लक्षद्वीप, ठीक है, फिर हमारा आप देख रहे हैं लक्षद्वीप, गोवा, दमन एवं दा, दादरा और नागर हवेली एवं दमन एवं दीव, फिर पुदुचेरी। यानी कि अगर हम पूछा जाए, इतना ध्यान रखिए, सबसे राज्य में बड़ा कौन सा है, राज्य में हमारे बड़े हमारे कौन से हैं, गुजरात है, फिर इसके बाद हमारा आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश के बाद तमिलनाडु। अब ये याद रखिएगा, ये क्रम से पूछा गया, ठीक है। छोटा हमारा राज्य में कौन सा है, गोवा में है। और सबसे केंद्रीय शासित प्रदेश में सबसे छोटा कौन सा है, तो वो आप बताएंगे पुदुचेरी है, ठीक है। गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, बहुत आपको याद करना है तो आप महाराष्ट्र इंक्लूड कर लीजिएगा, महाराष्ट्र, केरल, ठीक है, इतना आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, ओके। आप इसको एक बार ऐसे देख लेंगे, ठीक है। ये देखिए अंडमान निकोबार द्वीप समूह, गुजरात, ये स्क्रीनशॉट लेना आप ले सकते हैं वीडियो को पॉज करके, ठीक है। हाँ, इससे क्वेश्चन बनते हैं तो आप इसको इग्नोर मत करिएगा, ठीक है, ओके। अब आइए हम देखते हैं भारत के द्वीप समूह। भारत के द्वीप समूह कौन कौन से हैं? देखिए हमने तो दो तुमने देखे हैं कि इधर तरफ हमारा क्या है, इधर तरफ हमारा लक्षद्वीप है, इधर तरफ अंडमान निकोबार है। लक्षद्वीप हमारा अरब सागर में और बे बंगाल में, में अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। लेकिन और भी कुछ द्वीप हैं हमारे, ठीक है। श्री हरिकोटा द्वीप है, पंबन द्वीप है, न्यू मूर द्वीप है, अब्दुल कलाम द्वीप है जिसको व्हीलर द्वीप बोलते हैं, और माजुली द्वीप है, ठीक है। ये भी हमारे कुछ अन्य द्वीप है। देखिए द्वीप, द्वीप समूह हम किसको बोलते हैं? देखिए द्वीप स्थल खंड के ऐसे भाग होते हैं जिनके चारों ओर जल का विस्तार पाया जाता है। जैसे आप देख रहे हैं ये अंडमान निकोबार है, तो इसके चारों ओर जल पाया जाता है, उनको क्या बोलते हैं? द्वीप, द्वीप बोलते हैं, ठीक है, द्वीप समूह, ठीक है, द्वीप समूह। अब हम देखेंगे सबसे पहले जितनी हमारे बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह है उनके बारे में हम देखेंगे, प्रमुख द्वीप और प्रमुख चैनल के बारे में पढ़ेंगे एक बार, ठीक है, ओके, ताकि आपको आसानी रहे। देखिए चैनल आपने पढ़ लिया है, लेकिन एक बार दोबारा आप पढ़ लेंगे तो आपका ही रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। देखिए जो अंडमान निकोबार द्वीप है, देखिए मैं आपको यहीं पे बता दे रही हूँ, जो अंडमान निकोबार द्वीप है ये यहाँ पे, ये हमारा, हमारा मैं पूरा डायग्राम नहीं बता रही हूँ, मैं आपको ऐसे बता, बता के बता रही हूँ। जो अंडमान निकोबार द्वीप है यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे है। तो ये जिसकी जो सर्वोच्च शिखर है सैंडल पीक है, क्या है? सैंडल पीक है। इसकी जो प्रमुख चट्टानें हैं बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, सैल, ये याद रखिएगा। इसका जो उत्पत्ति है अराकान योमा के विस्तार से ही, जब मैंने आपको हिमालय आपको बताया था, मैंने आपको हिमालय का ऐसे, हिमालय का ऐसे गया था फिर ऐसे आया था, याद करिए। तब जो ये ये है, ये जो इसको बोलते हैं अराकान योमा का ही ये विस्तार है, अंडमान द्वीप समूह अराकान योमा का ही कुछ द्वीप यहाँ पे ही ऊपर उठाए, उन्हीं का ही विस्तार है। कुछ यहाँ निकल जाता है जिसको मैंने बताया था पाकिस्तान में, में सुलेमान और अफगानिस्तान में हिंदू को बोलते हैं, ठीक है, ओके। तो ये हमारा किसका विस्तार है? अराकान योमा का, ठीक है। देखिए इसके प्रमुख चैनल क्या है, क्या है? अंडमान द्वीप समूह लघु अंडमान को कार निकोबार से अलग करता है, यानी कि यहाँ पे दस डिग्री चैनल है, यहाँ पे हमारा लघु अंडमान है और यहाँ पे हमारे कार निकोबार है जो इसको चैनल अलग करता है, ठीक है, वही है। अब हम देखेंगे हमारा बैरन द्वीप। देखिए जो बैरन द्वीप है हमारा, एक होता है नारकोंडम द्वीप, तो ये प्रसुप्त ज्वालामुखी है, क्या है ये? अंडमान सागर में स्थित प्रसुप्त ज्वालामुखी है। लेकिन जो बैरन द्वीप है हमारा, इसकी जो अवस्थिति है पोर्ट ब्लेयर से 135 किलोमीटर दूर उत्तर पूर्व में बंगाल की खाड़ी के अंडमान सागर में है। दक्षिण एशिया में भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी। यानी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, हमारा बैरन द्वीप एग्जाम पूछ लिया जाएगा कि बैरन कि भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है, तो आप क्या बताएंगे? बैरन द्वीप। और प्रसुप्त ज्वालामुखी क्या वो क्या है आपको नारकोंडम द्वीप है। वैसे तो ज्वालामुखी क्या पूछेंगे तो क्या बताएंगे? नारकोंडम द्वीप है, ठीक है। निकोबार द्वीप समूह का इसका सर्वोच्च चोटी क्या है? माउंट थुलियर है। इसके मुख्य द्वीपों की संख्या इसमें कितनी है? बाईस है, ठीक है। अब आइए अब आइए हम लोग देखते हैं श्री हरिकोटा द्वीप, श्री हरिकोटा द्वीप है, ठीक है। इसकी जो अवस्थिति कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। हमने, आप याद करिए, मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया आंध्र प्रदेश कहाँ है, आंध्र प्रदेश कहाँ है, ये मैंने मान लो ये ये आपको बनाया है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश हमारा यहाँ है, ठीक है, यहाँ पे आंध्र प्रदेश है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील के जो निकट है उसको बोलते हैं श्री हरिकोटा द्वीप। इसकी जो विशेषता है, पुलिकट झील को बंगाल, जो हरिकोटा द्वीप है यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे एक द्वीप है, तो ये पुलिकट झील को बंगाल की खाड़ी से पृथक करना, ठीक है, पुलिकट झील को बंगाल की खाड़ी से पृथक करना। भारत का उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र भी इसको बोलते हैं। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है, कहाँ पे है? श्री हरिकोटा द्वीप में ही है, ठीक है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र इसमें स्थित है। समझ गए कहाँ पे? यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे ये हमारा पुलिकट झील, आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील के पास है ये हमारा श्री हरिकोटा द्वीप, ठीक है। अब आते हैं हम लोग देखते हैं अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के तीनों द्वीपों के नाम में परिवर्तन हुआ। कब हुआ है? तीस दिसंबर 2018 में परिवर्तन किया गया है। देखिए पुराना नाम क्या था? रॉस द्वीप समूह। देखिए रॉस द्वीप समूह को जो नाम बदल कर कर दिया गया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप के नाम पर। क्या किया गया है? ने-, नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप के नाम से इसका नया नाम पड़ गया है। नील द्वीप समूह को किस नाम से बोला गया है? शहीद द्वीप। हैवलॉक द्वीप का नाम क्या बदल कर रखा गया है? स्वराज द्वीप। एग्जाम में इससे क्वेश्चन बने हैं, ठीक है। हैवलॉक द्वीप समूह, द्वीप समूह का क्या नाम बदल दिया गया है? स्वराज द्वीप। नील का शहीद, राष्ट्र का नेताजी सुभाष चंद्र बोस। अब हम देखते हैं अरब सागर के द्वीप समूह। देखिए अरब सागर के जो द्वीप समूह हमने देखा था लक्षद्वीप, लक्षद्वीप और, और एलिफेंटा द्वीप और सालसेट द्वीप, ठीक है। अभी मैं आपको इसकी स्थिति बताती हूँ कहाँ पे है। लेकिन लक्षद्वीप मैंने आपको बताया है, ये हमारा भारत है, यहाँ पे लक्षद्वीप है, ठीक है, ओके। इसकी जो अवस्थिति है कहाँ है? केरल के मालाबार तट के समीप इसकी अवस्थिति है। इसका जो पूरा नाम क्या है? लक्कादीव या मिनिकाय या, या अमीनी दीवी। क्या है? अमीनी, अमीनी दीवी, ठीक है। वर्तमान लाभ क्या है? लक्षद्वीप। आज भी हम उन्नीस सौ तिहत्तर से इसको हम लक्षद्वीप अभी हम लोग बोल रहे हैं, ठीक है। इसका जो विस्तार क्षेत्र है क्या है? अरब सागर में केरल के कोची तट से दो सौ बीस से दो, चार सौ चालीस किलोमीटर की दूरी पर विस्तृत द्वीपों का समूह है, ठीक है, ठीक है। अरब सागर में कोची, जो केरल के जो कोची हैं उसके तट से दो सौ बीस से चार सौ चालीस के, के बीचों में इसका विस्तृत समूह है। इसका जो क्षेत्रफल है आप बस बत्तीस किलोमीटर याद रखिए। द्वीपों की संख्या आप छत्तीस याद रख लीजिएगा। अब देखिए मैंने बताया था नाइन डिग्री जो चैनल है मिनिकाय को लक्षद्वीप के शेष द्वीपों से पृथक करना है। क्या है? मिनिकाय को लक्षद्वीप के शेष द्वीपों से पृथक करना है। यानी ये कहने का मतलब यह है कि मिनिकाय और लक्षद्वीप के बीच में पाया जाता है नाइन डिग्री चैनल। जो मिनिकाय है लक्षद्वीप का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है। ये एग्जाम में पूछा गया है कि लक्षद्वीप का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तो आप क्या बताएंगे? मिनिकाय। देखिए कावरती इसकी राजधानी है, लक्षद्वीप की कावरती है जो कि कावरती द्वीप पर ही स्थित है। एंडराट या एंडरात एंडराट या एंडरात लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। अगर एग्जाम में पूछा गया है तो सबसे बड़ा द्वीप लक्षद्वीप का कौन सा है, तो एंडरात या एंडरात बताएंगे। और दूसरा कौन सा है? मिनिकाय, ठीक है। दूसरा हमारा मिनिकाय, पहला हमारा ये है, दूसरा हमारा मिनिकाय, ठीक है। ये था हमारे लक्षद्वीप के बारे में। अब हम देखेंगे, देखिए महाराष्ट्र में दो हमारे द्वीप हैं। देखिए ये हमारा यहाँ पे महाराष्ट्र में है, तो एक हमारा द्वीप है हमारा एलिफेंटा द्वीप यहाँ पे है, और एक हमारा है सालसेट द्वीप। जो एलिफेंटा द्वीप है उसको क्या बोलते हैं? देखिए क्या है, मुंबई स्थित गेटवे ऑफ इंडिया के निकट स्थित है। क्या है? मुंबई स्थित गेटवे ऑफ इंडिया के निकट स्थित है एलिफेंटा द्वीप। और सालसेट द्वीप है जो पश्चिमी तट पर स्थित है, मुंबई एवं थाने नगर इसी द्वीप पर स्थित है। यानी कहने का मतलब है जो मुंबई है हमारा, जो हमारा मुंबई है, मुंबई इसी द्वीप पर यानी कि सालसेट द्वीप पर ही बना है, यानी स्थित है, ठीक है। कहने का मतलब यही है। अब देखते हैं हम कुछ परीक्षोपयोगी तथ्य हैं। विश्व के सबसे बड़े और दुर्लभ बृहत्काय रावण केकड़े के लिए प्रसिद्ध है, क्या है? बांडूर समुद्री जैवमंडलीय संरक्षित क्षेत्र। क्या है? विश्व के सबसे बड़े और दुर्लभ बृहत्काय रावण केकड़े के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? बांडूर समुद्री जैवमंडलीय संरक्षित क्षेत्र। कोको द्वीप म्यांमार का है, कोको द्वीप म्यांमार में है। और उत्तरी अंडमान को कौन पृथक करता है? अभी मैं देखा है कोको चैनल। भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट इंडोनेशियाई द्वीप कौन सा है? सुमात्रा द्वीप है, ठीक है, सुमात्रा द्वीप है। अब हम कुछ, बस थोड़ा ही बचा है, अब हम देखेंगे अब तटीय द्वीपों की अवस्थिति। ठीक है, कुछ आप याद कर लीजिए, पूछा नहीं जाएगा, जो पूछा जाएगा मैं आपको वही बताऊंगी, ठीक है। अब ये याद रखिए, खाड़िया बेट तथा आलिया बेट जो है, जो खाड़िया बेट और तथा आलिया बेट है, ये नर्मदा तापी मुहाने के निकट है, ठीक है, नर्मदा और तापी मुहाने के निकट है। और अब ये याद रखिए पीरम द्वीप खंभात की खाड़ी पे है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ऐसा पढ़ लीजिए। भैंसला द्वीप क्या है? काठियावाड़ तट है। दीव, बैदा, नोरा, पितरन, करुण भार ये तट, ये कच्छ तट है। बुचर, करंजा, क्रास ये मुंबई के निकट है। नेत्रानी सेंट मेरी अरब सागर में है। न्यू मोर तथा गंगा सागर बंगाल की खाड़ी में याद रखिएगा, न्यू मोर तथा गंगा सागर जो द्वीप है ये बंगाल की खाड़ी है। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और हैं। और देखिए तमिलनाडु में स्थित तमिलनाडु में स्थित राम सेतु भारत के पंबन द्वीप के अंतिम छोर धनुषकोडी से प्रारंभ होकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक एक श्रृंखला में उथले जलीय भाग के रूप में विस्तारित है। इसमें मैंने ये मान लीजिए बताया, यहाँ से हमारा क्या है स्टार्ट होकर के यहाँ पे हमारा श्रीलंका है, इसी के बीच में ये उथले रूप में विस्तार है। क्या है? राम सेतु, ठीक है। एक बार क्या पढ़िए, देखिए तमिलनाडु में स्थित राम सेतु भारत के पंबन द्वीप के अंतिम छोर, जो राम सेतु तमिलनाडु में है, भारत के पंबन द्वीप के अंतिम छोर धनुषकोडी से प्रारंभ होकर, यहाँ पे धनुषकोडी से प्रारंभ होकर श्रीलंका के जो मन्नार द्वीप तक एक जो श्रृंखला में उथले हुए जलीय भाग के रूप में विस्तारित है, उसको क्या बोलते हैं? राम सेतु, ठीक है। कोरी क्रीक तथा निवेशिका एक ज्वारी क्रीक है। क्या है? कोरी क्रीक अथवा निवेशिका है, क्या है? एक ज्वारी क्रीक है, ठीक है। क्वारी क्वारी ज्वारी क्रीक, कोरी क्रीक तथा निवेशिका क्या है? एक ज्वारी क्रीक है। अब आइए हम लोग देखते हैं बैरन द्वीप ज्वालामुखी का पहला रिकॉर्डेड उद्गार हुआ है, कब हुआ है? बैरन द्वीप कब हुआ है? सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में ये हमारा क्या हुआ है? उद्गार हुआ है, यानी कि ये ज्वालामुखी फटा है, कहने का मतलब ये। सर क्रीक पर नियंत्रण किसका है? भारत का। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की कुल संख्या है आइसलेट्स तथा चट्टानी बहिर्वाह कितनी है? आठ सौ छत्तीस। जो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की कुल संख्या है कितनी है? आठ सौ छत्तीस है, ठीक है, ठीक है। अब हम क्या पढ़ेंगे? राजनीतिक प्रशासनिक विभाजन। देखिए मैं अभी ये नेक्स्ट डे लेक्चर कंटिन्यू करूंगी, वैसे भी लेक्चर बहुत बड़ा बन गया, बट मुझे ये सब कुछ फिनिश करना पड़ा क्योंकि ये चैप्टर एक ही है, ठीक है, टॉपिक लेकिन इसमें थोड़ा सा ज़्यादा थे। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए हम लोग इतना करते हैं। अगर आप मेरा लेक्चर आपको कैसी लगी तो आप जरूर फीडबैक जरूर बताइएगा। देखिए आप कमेंट बॉक्स में जरूर अपना फीडबैक जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि ताकि दूसरों लोगों को भी पता चले। क्योंकि क्या होता है जब लोग वीडियो देखते हैं तो सबसे पहले कमेंट बॉक्स में ही जाकर देखते हैं, तो आपका जो भी फीडबैक है वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और हाँ, जो मैंने पूछा है कि मैं वीडियो इतनी इतनी लंबी बड़ी बनाऊँ या छोटी छोटी वीडियो ही बनाऊँ, आप कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर दीजिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Okay friends, thank you.